Hello my dear class 10th lovely students, I'm Sameer Tripathi, your social science educator, and I welcome you all to Step Up Academy. Friends, आज इस वीडियो से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारे class 10th economics का chapter number 2, that is sectors of Indian economy. First chapter में हमने बात की थी कि सर economics क्या होती है, क्या क्या अलग अलग you know उसके you know बातें हम करते हैं, डेवलपमेंट क्या होता है, बेसिकली हमने वो बात की थी, डेवलपमेंट को हम कैसे असेस करते हैं और you know development को uh, कैसे अलग अलग लोग अलग अलग आइडियाज़ के थ्रू समझते हैं। हर एक व्यक्ति के लिए उनका डेवलपमेंट का जो परसेप्शन होता है वो एकदम अलग होता है और डेवलपमेंट को किसी भी एक टर्म और टर्मिनोलॉजी के अंदर डिफाइन कर पाना पॉसिबल नहीं है। सेकेंड लेक्चर में हम आगे आकर बात करते हैं economics के बारे में, economics के सिद्धांतों के बारे में, और यहां पर मेनली हम बात कर रहे हैं sectors of Indian economy. अब सेक्टर्स को समझने से पहले हमारे लिए जरूरी है कि हम समझें कि economics क्या होती है। You know आपको बहुत बेसिक सा आइडिया मैं देना चाहता हूं कि आखिर सर economics होती क्या है। तो देखिए, तीन चीजें होती हैं जो हमें ध्यान में रखनी है। मतलब कोई भी चीज अगर हम you know पूरा जो इकोनॉमी की बात हम करते हैं तो वो तीन एस्पेक्ट से जुड़ी हुई होती है, तीन प्रोसेसेस होती हैं जो आपस में इंटर रिलेटेड होती हैं और उसी के अंदर हम पूरी economics की स्टडी करते हैं। क्या क्या प्रोसेसेस होती हैं सर? सबसे पहला होता है सर किसी भी गुड्स का प्रोडक्शन। ठीक है, सबसे पहला क्या होता है? किसी भी गुड का प्रोडक्शन। ठीक है सर, अब मैंने कुछ प्रोड्यूस किया है तो उसका मेन सिद्धांत क्या है या मेन उद्देश्य क्या है सर? कंजप्शन। अगर मैं कुछ भी प्रोड्यूस कर रहा हूं तो मैं प्रोड्यूस कर क्यों रहा हूं? ताकि मैं उसे कंज्यूम कर सकूं। और जो मैंने कंज्यूम कर लिया है और उसके बाद भी अगर मेरे पास कुछ प्रोडक्शन बच रहा है, ठीक है, तो we have production, consumption and आखिरी में हमारे पास आता है उसको बेचना या सेल करना। ठीक है, आखिरी में हमारे पास आता है सर उसको बेचना या सेल करना। तो sir we have production, we have consumption and lastly we have you know what we can call investment. Investment किस चीज में सर? जो एक्स्ट्रा सरप्लस हमारे पास बचा है मैं उसको बेच के उसको इन्वेस्ट करूंगा या मैं किसी भी प्रकार से उसको यूज करने की कोशिश करूंगा। अब इसी साइकिल को जब आप समझते हैं तो इस पूरी साइकिल को ही कहा जाता है economics. The study of production, consumption and investment या selling of goods and products within a country, it is known as economics. Simple ना। अब इसी में आपको क्या समझना है कि जो हम प्रोड्यूस कर रहे हैं उसको जो हम कंज्यूम कर रहे हैं और आखिरी में उसके बाद जो हमारे पास बच रहा है हम उसको सेल कर रहे हैं। सेल करने के बाद अब ये साइकिल फिर से रिपीट हो गया। हमने इन्वेस्टमेंट किया, हमारे पास पैसे आए, उन पैसों को हमने फिर प्रोडक्शन में लगाया, प्रोडक्शन किया, कंजप्शन किया, कंजप्शन के बाद फिर इन्वेस्टमेंट किया सर, फिर से जो पैसे आए एक्स्ट्रा फिर प्रोडक्शन किया। इससे अब क्या होगा कि एक पॉइंट के बाद ये जो इन्वेस्टमेंट है ये मेरा बढ़ जाएगा, इन्वेस्टमेंट जो है ये मेरा बढ़ने लग जाएगा। और अब मैं क्या करना शुरू करूंगा कि सर मैं दूसरे एस्पेक्ट्स में इन्वेस्ट करना शुरू करूंगा कि प्रोडक्शन तो अपनी जगह पे है बट प्रोडक्शन के अलावा भी मैं कुछ और चीजों पे इन्वेस्ट करना शुरू करूंगा। And this whole cycle of production, consumption and investment या buying and selling, it is known as sir economics, right. तो इसमें हम यही समझने की कोशिश करेंगे कि सर पहला एस्पेक्ट हम आज समझने की कोशिश करेंगे कि प्रोडक्शन आखिर कैसे हो सकता है, क्या-क्या तरीके हैं प्रोडक्शन करने के, क्योंकि प्रोडक्शन सिर्फ एक चीज का नहीं हो रहा है, पिन से लेके एरोप्लेन्स तक, कार से लेके सर एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स तक, हर एक चीज का प्रोडक्शन होता है। डेफिनेटली सर, तो क्या सारे प्रोडक्शन को हम एक ही चीज के अंदर काउंट करते हैं? थोड़ा टिपिकल है समझना। तो उसके लिए हम क्या करते हैं कि जब हम economics की स्टडी करते हैं तो हमारे इकोनॉमिस्ट ने क्या किया है कि in order to understand these economic activities, उन्होंने क्या किया है कि इन economic activities को सेक्टर्स में डिवाइड कर दिया है ताकि हम economics को और अच्छे से समझ सकें कि सर देयर आर अलग अलग सेक्टर्स, डिफरेंट सेक्टर्स, कि वो क्या प्रोड्यूस कर रहे हैं, क्या कंज्यूम कर रहे हैं और कैसे उसको बाइंग और सेलिंग में कर रहे हैं और कैसे उस पर्टिकुलर सेक्टर का जो प्रोडक्शन है वो दूसरे सेक्टर ऑफ प्रोडक्शन के लिए हेल्प करता है। एक चीज आपको यहां पे और समझनी है कि economic activities क्या होती हैं। सर economic activities वो होती हैं activities that generates income are called economic activities. ठीक है, economic activities कौन सी होती हैं सर? वो सारी एक्टिविटीज जो इनकम जनरेट करती हैं उनको हम बोलते हैं economic activities. तो इस पूरे चैप्टर में हम वही बात करेंगे, वही समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर कैसे अलग-अलग टाइप की economic activities होती हैं और कैसे हम उनको अलग-अलग सेक्टर्स में डिवाइड करते हैं। मेनली हम तीन क्राइटेरियाज को यूज करेंगे, ठीक है, मेनली हम तीन क्राइटेरियाज को यूज करेंगे। On the basis of production, on the basis of, इसको मैं ऐसे लिख देता हूं कि आप सिंपल शब्दों में समझें, हम इनको तीन बेसिस पे पढ़ने की कोशिश करेंगे। ऑन द बेसिस ऑफ, सबसे पहला है प्रोडक्शन कि क्या प्रोड्यूस हो रहा है, दूसरा है ऑर्गेनाइजेशन कि उस पर्टिकुलर जगह पे जो प्रोडक्शन हो रहा है वहां का ऑर्गेनाइजेशन कैसा है, और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट जो आता है on the basis of ownership. क्या sir? On the basis of ownership. Alright sir, production के बेसिस पे अगर मैं बात करूं सेक्टर्स ऑफ indian economy की, तो we have primary sector, we have secondary sector, we have tertiary sector. Organisation के बेसिस पे अगर मैं बात करूं तो sir we have organised sector, we have unorganised sector. On the basis of ownership में अगर बात करता हूं तो we have private, public cooperative. ठीक है, आई होप यहां तक आपको ये छोटा सा कॉन्सेप्ट समझ आ रहा होगा कि मैं क्या बताना चाह रहा हूं कि sectors of Indian economy की जब हम बात करते हैं तो हम Indian economy को कुछ अलग अलग सेक्टर्स में डिवाइड कर देते हैं। अब उन सेक्टर्स को किन बेसिस पे डिवाइड करते हैं हम sir? On the basis of production. तो बेसिस ऑफ प्रोडक्शन पे हम तीन सेक्टर्स में डिवाइड करते हैं, primary, secondary and tertiary. On the basis of organisation हम डिवाइड करते हैं ऑर्गेनाइज्ड एंड अनऑर्गेनाइज्ड, और on the basis of ownership हम डिवाइड करते हैं in three sectors, public, private, cooperatives. ठीक है, चलिए तो अब इन्हीं सबको हम समझने की कोशिश करेंगे, इन्हीं सारे सेक्टर्स को हम देखने की कोशिश करेंगे और समझेंगे कि आखिर क्या होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं primary sector के बारे में। Sir on the basis of production में अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहला सेक्टर आता है primary sector. Primary का मतलब सबसे पहला, primary, important, first, you know होता है ना, हम एजुकेशन भी लेते हैं तो हमारी primary classes, secondary classes and you know higher classes होती हैं। Primary गुड्स कौन सी होती हैं sir? There are many activities that are undertaken by directly using natural resources. Primary activity में वो सारी एक्टिविटीज आती हैं जहां पर हम नेचुरल रिसोर्सेज का यूज करते हुए प्रोडक्शन करते हैं। जैसे मैं बात करूं कॉटन का कल्टीवेशन। अब कॉटन कल्टीवेशन की जब मैं बात कर रहा हूं तो वहां पे आप पूरी तरीके से सारे नेचुरल रिसोर्सेज का इस्तेमाल कर रहे हैं और आप कॉटन को प्रोड्यूस कर रहे हैं। ये सर एक with in a crop season होता है और कॉटन प्लांट के लिए हम डिपेंड करते हैं you know natural factors में, जैसे बारिश, rainfall, sunshine, climate and all the natural factors. ठीक है, ऑल्दो ह्यूमन एफर्ट्स भी होते हैं वहां पे, हम बीज बोते हैं, उनका ख्याल रखते हैं, बट जो पूरा बायोलॉजिकल प्रोसेस है कॉटन ग्रोथ का वो नेचर पर डिपेंडेंट है, उसमें ह्यूमन इंटरवेंशन कहीं भी किसी तरीके से नहीं हो रहा है। तो ऐसी ही सारी एक्टिविटीज जहां से हम नेचुरल रिसोर्सेज का इस्तेमाल करके कुछ भी प्रोडक्ट को ग्रो कर रहे हैं उन्हें कहा जाता है primary activities. जैसे मैं बात करूं डेयरी के बारे में, तो सर डेयरी is what? हम काऊ से मिल्क निकाल रहे हैं, मिल्क निकालने के बाद उससे अलग अलग प्रोडक्ट्स बना रहे हैं। तो मिल्क क्या हम खुद बना रहे हैं? डेफिनेटली not sir. वो मिल्क जो बन रहा है वो काऊ के अंदर या बफेलो के अंदर बन रहा है और वो एक बायोलॉजिकल प्रोसेस है, वो एक नेचुरल प्रोसेस है जिसमें हमारा किसी भी प्रकार से कोई इंटरवेंशन नहीं है। ऑल्दो हम उसमें एक रोल प्ले कर सकते हैं, इंटरमीडिएरी रोल कि हम गाय को खाना खिला रहे हैं, गाय का ख्याल रख रहे हैं, बट then somehow जो मिल्क बनने की पूरी प्रोसेस है वो बायोलॉजिकल प्रोसेस है। तो इन्हीं तरीके की सारी एक्टिविटीज जहां पर प्रोडक्शन नेचुरल रिसोर्सेज या नेचुरल फैक्टर्स को यूज करके होता है उन्हें कहा जाता है primary activities, right. The product here, milk also a natural product. Similarly, minerals and ores are natural products. Minerals या ores की मैं बात करूं कि मिनरल्स जो लोग निकाल रहे हैं, ores जो निकाल रहे हैं, उसमें जो काम कर रहे हैं वो भी सर नेचुरल प्रोडक्ट्स हैं। और जब हम किसी भी प्रकार का कोई प्रोडक्शन करते हैं नेचुरल रिसोर्सेज का एक्सप्लॉयटेशन करके, तो it is the activity of primary sector, और इसीलिए इसको primary कहा गया है, सबसे इंपॉर्टेंट। Primary क्यों? This is because it forms the base for all products that we subsequently make. अब एक और जो सवाल यहां पे अगेन आता है कि एक तो हो गया primary क्योंकि सारे नेचुरल रिसोर्सेज को यूज कर रहे हैं, बट इंपॉर्टेंटली primary हम इसको इसलिए कह रहे हैं क्योंकि primary sector में जो भी चीजें प्रोड्यूस हो रही हैं वो आगे आने वाली इंडस्ट्रीज के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बेस की तरह काम कर रही हैं। कैसे सर? जैसे मैं बताऊं, मैंने ये टी शर्ट पहन कर रखी हुई है, बट ये टी शर्ट अल्टीमेटली बनी कैसे सर? कॉटन से। कॉटन आया कैसे सर? Primary activity से।
मैं बात करता हूं, आप घर में अपने you know breakfast में ब्रेड में जैम लगा के खा रहे हैं, सर कहां से आया? फ्रूट से। फ्रूट्स कहां से? Sir natural activity, primary activity. मैं बात करता हूं सर कार्स, ट्रेन्स, एरोप्लेन्स की, कहां से बने? सर आयरन और स्टील से। आयरन और स्टील कहां से आया? सर आयरन और स्टील ओर से आया। और निकालने की जो प्रोसेस है सर नेचुरल प्रोसेस है। What is this sir? Primary activity. So primary activity क्या होती है बच्चों? Primary activity sir it is the activity which produces the goods जो आगे आने वाले इंडस्ट्रीज के द्वारा यूज होते हैं। या फिर जनरली मैं बताऊं सिंपल शब्दों में कि primary activities में हम जो भी goods and sir you know जो भी गुड्स हम प्रोड्यूस कर रहे हैं वो यूज होते हैं as raw material. Raw material क्या? कच्चा पदार्थ जिनको यूज करके हम प्रोडक्शन कर रहे हैं। अब n number of examples are there. Since most of the natural products we get are from agriculture, dairy, fishing. अब ये सारे नेचुरल प्रोडक्ट्स हमें कहां से मिल रहे हैं? Agriculture, dairy, fishing, forestry. This sector is also called agriculture and related sector, और इसीलिए इस पर्टिकुलर सेक्टर को एग्रीकल्चर एंड रिलेटेड सेक्टर भी बोलते हैं। तो याद रखना है primary sector या फिर उसको हम कह सकते हैं एग्रीकल्चर और रिलेटेड सेक्टर। और primary sector क्या होता है सर? जहां से हम नेचुरल रिसोर्सेज को एक्सट्रैक्ट करते हैं या जहां से जो भी प्रोडक्शन हो रहा है वो नेचुरल रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करके हो रहा है, तो उस पर्टिकुलर सेक्टर को हम बोलते हैं primary sector. फिर आ जाता है secondary sector कि primary sector में सर हमने कॉटन तो प्रोड्यूस कर लिया, बट क्या कॉटन हम ऐसे ही नॉर्मली पहन सकते हैं? Not possible sir. Cotton को हमें बहुत ज़्यादा प्रोसेसिंग करनी होगी, उसे फाइनल प्रोडक्ट में कन्वर्ट करना होगा और तभी शायद कॉटन किसी काम का है। तो यहीं पर आती है secondary, सेकेंड नंबर पे आती है secondary sector. अब ये secondary sector में क्या होता है सर? हम जो भी रॉ मटेरियल्स primary sector में प्रोड्यूस कर रहे हैं उनमें मैन्युफैक्चरिंग का काम करके वैल्यू एडिशन करके उन्हें फिनिश्ड प्रोडक्ट में कन्वर्ट किया जाता है ताकि उसे यूज किया जा सके, और उसे जब फिनिश्ड प्रोडक्ट में हम कन्वर्ट करते हैं तो उसकी वैल्यू कंपैरेटिवली बढ़ जाती है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि सर हमारे पास क्या है सर, कॉटन। अब कॉटन मैं सिंपली यूज नहीं कर सकता हूं, तो what I will do, I will take this cotton to industry या फैक्ट्री में। इंडस्ट्री या फैक्ट्री में क्या होगा सर, उसकी मैन्युफैक्चरिंग होगी। मैन्युफैक्चरिंग के दौरान उसमें क्या होगा sir, value addition. Value addition कैसे कि सर कॉटन से थ्रेड बनेगी, थ्रेड से यार्न बनेगा, यार्न से you know cloth बनेगा, क्लोथ से आप शर्ट को स्टिच करेंगे, इसमें डाइंग करेंगे, इसमें आप you know stickers वगैरह लगाएंगे, ऑल those thing, branding होगी, बटन्स लगाएंगे, and number of things will happen. And ultimately मेरे पास जो प्रोडक्ट आया वो आया फाइनल प्रोडक्ट। तो अब आप देखिए कि जो कॉटन था वो शायद उतना वैल्यूएबल नहीं था, ठीक है, कि मैं एक केजी कॉटन की बात करूं तो शायद मुझे एक केजी कॉटन मिल रहा था वन थाउजेंड रुपीज़ का, ठीक है, एक केजी, नॉट एक केजी कॉटन, बट समवेयर मैं बात करूं टेन केजी ऑफ कॉटन मुझे मिल रहा है फाइव हंड्रेड रुपीज़ का, ठीक है, ten KG of cotton for five hundred rupees. But वहीं पर मैं एक शर्ट की बात करूं तो ये फाइनल प्रोडक्ट मुझे मिल रहा है सर एट हंड्रेड रुपीज़ की।
कैन यू इमेजिन कि सर एक शर्ट आठ सौ रुपए की और इतना दस केजी कॉटन पांच सौ रुपए का। वैल्यू एडिशन हुआ ना। सो ऑल द थिंग्स जहां पर हम primary sector के गुड्स को मैन्युफैक्चर करके फाइनल गुड्स में कन्वर्ट करते हैं उसे कहा जाता है secondary sector या secondary sector एक्टिविटीज। और मेनली इसमें हम क्या करते हैं, मेनली इसमें हम सर करते हैं मैन्युफैक्चरिंग, मतलब रॉ मटेरियल में हम वैल्यू एडिशन करके उसे फाइनल प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर देते हैं। The secondary sector covers activities in which natural products are changed into other forms through ways of manufacturing that we associate with industrial activity. The product is not produced by nature but has to be made and therefore some process of manufacturing is essential. और ये जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है, जहां पर भी हम मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, जितनी भी मैन्युफैक्चरिंग हो रही है वो सब किसमें आएगी सर? वो सब आएगी secondary sector में। तो secondary sector it is composed of manufacturing industries की मैन्युफैक्चरिंग और इंडस्ट्रीज का जो भी काम होता है वो सब आता है secondary sector में। जैसे मैंने अभी आपको एग्जांपल दिया कि कॉटन से हम you know cotton fibre जो है वो हमें प्लांट से मिला, फिर हम उससे यार्न बनाएंगे, फिर कपड़ा बनाएंगे। शुगर केन हमें मिला सर primary इंडस्ट्री से, बट उस शुगर केन को हमने as a raw material use करके उससे गुड़ बनाया, हमने उससे शक्कर बनाई। आगे चल के मैं अगर बात करूं कि अर्थ से हमें जो मिट्टी मिल रही है, सॉइल मिल रही है, वो सारी चीजें मिल रही हैं, उससे हमने क्या किया सर, उससे हमने ब्रिक्स बनाई और उस ब्रिक्स से हमने हाउसेज और बिल्डिंग्स बनाई। और इस तरीके से आप देख रहे हैं कि जनरली इस सेक्टर में क्या हो रहा है, हम डिफरेंट काइंड्स ऑफ इंडस्ट्रीज या इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज कर रहे हैं या मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री यू नो मैन्युफैक्चरिंग का काम कर रहे हैं। तो इसीलिए इस सेक्टर को इंडस्ट्रियल सेक्टर भी कहा जाता है, secondary sector को इंडस्ट्रियल सेक्टर भी कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है third important tertiary sector, tertiary third. ठीक है, अब tertiary sector में क्या हो रहा है कि सर मैंने गुड्स प्रोड्यूस कर दिए हैं, ठीक है, मेरे पास कॉटन था, कॉटन प्रोडक्शन किया primary, मैंने उसकी शर्ट बना दी सर secondary, बट क्या काम खत्म हो गया? शर्ट बनने के बाद हो गया सब कुछ? नहीं सर। अब इस शर्ट को बनने के बाद मुझे क्या करना है सर, इसको मुझे मार्केट में लेके जाना है, मुझे ट्रांसपोर्टेशन चाहिए, मुझे इन्हें स्टोर करने के लिए गोडाउन चाहिए, मुझे इन्हें बेचने के लिए मॉल्स चाहिए, मुझे you know बैंकिंग के फैसिलिटीज भी चाहिए ताकि मैं अपने पैसों का लेन देन कर सकूं और सारी चीज़ें। डेफिनेटली सर। अब ये जो तीसरी फॉर्म ऑफ एक्टिविटी है, यहाँ पे कुछ प्रोडक्शन हो नहीं रहा है, क्योंकि सारा प्रोडक्शन कहाँ पे हो गया है सर? प्रोडक्शन तो सारा secondary sector में हो गया है। तो फिर tertiary sector में क्या हो रहा है? तो सर tertiary sector हमें सर्विसेज प्रोवाइड कराती है। tertiary sector में वो इंडस्ट्रीज आती हैं जो primary और secondary sector के डेवलपमेंट में हेल्प करती हैं। tertiary sector में वो एक्टिविटीज आती हैं जो primary और secondary sector के डेवलपमेंट में हेल्प करती हैं। कैसे sir? These activities do not produce themselves anything, उनमें खुद कोई प्रोडक्शन नहीं हो रहा है, but what they are doing, they are providing services. Tertiary sector में हमें क्या मिल रहा है सर? सर्विसेज। कि सर ये सर्विसेज प्रोडक्शन एक्टिविटीज को और you know जो भी गुड्स प्रोड्यूस हुआ है उसे फाइनल कंज्यूमर तक ले जाने में हेल्प करती हैं। इंटरमीडिएरी सर्विसेज जो होती हैं वो tertiary sector में प्रोवाइड कराई जाती हैं। तो tertiary sector अपने आप में कुछ प्रोड्यूस नहीं कर रहा है, rather tertiary sector services provide करा रहा है जिससे कि primary और secondary sector में प्रोडक्शन अच्छे से हो सके।
छोटा सा एग्जांपल जैसे मैं दूं कि primary और secondary sector में जो भी चीजें प्रोड्यूस हुई हैं उनको ट्रांसपोर्टेशन चाहिए, ट्रांसपोर्टेशन की जरूरत पड़ेगी ट्रक्स और ट्रेन्स में, और फिर उन्हें होलसेल या रिटेल शॉप में बेचना पड़ेगा। तो अब ये ट्रक्स और ट्रेन्स में हम क्या प्रोवाइड करा रहे हैं? हम कुछ प्रोड्यूस नहीं कर रहे हैं, बट हम प्रोडक्शन क्या प्रोवाइड क्या करा रहे हैं सर? सर्विसेज। बैंकिंग सर्विसेज हो गई, वहां पे भी हम क्या प्रोवाइड करा रहे हैं? सर्विसेज। उसके अलावा हमें किसी से टेलीफोन पे बात करना है, गूगल पे हमें ईमेल भेजना है, लेटर भेजना है, मनी बोरो करना है, ट्रेड करने के लिए, ये सब चीजें क्या है सर? ये अगेन सर्विसेज हैं। ठीक है, आप पढ़ रहे हैं यूट्यूब का इस्तेमाल करके, हम कुछ प्रोड्यूस नहीं कर रहे हैं, but what we are doing is हम सर्विसेज प्रोवाइड करा रहे हैं और आप सर्विसेज का इस्तेमाल कर रहे हैं। या इंटरनेट क्या कर रहा है सर? हमें सर्विस प्रोवाइड करा रहे हैं। तो ये सारी एक्टिविटीज जहां पे सर्विसेज का प्रोडक्शन होता है या सर्विसेज प्रोवाइड कराई जाती हैं उन्हें कहा जाता है टर्शरी एक्टिविटीज। तो इसमें क्या क्या आ जाता है? Transport, storage, communication, banking, trade. These are some of the examples of tertiary activities और tertiary sector. Since these activities generate services rather than goods, इसको क्या कहा जाता है? सर्विस सेक्टर। इसे क्या कहा जाता है सर? Service sector. और आपको ये सारे टर्म्स याद रखने हैं क्योंकि एग्जाम में सवाल आ सकता है कि elaborate agricultural and related sector, तो primary activity. Elaborate industrial sector, sir secondary activity. Elaborate service sector, sir tertiary activities. याद रखना है इस चीज को, ठीक है। सर्विस सेक्टर, इसमें कुछ और भी इंपॉर्टेंट सर्विसेज आती हैं जो डायरेक्टली प्रोडक्शन ऑफ गुड्स में हेल्प नहीं करती हैं। कि सर एक चीज तो हमने देख ली कि एक सर्विसेज हो गई जिनसे डायरेक्ट प्रोडक्शन ऑफ गुड्स हो रहा है, बट सिर्फ वही सर्विसेज इसमें नहीं आती, इसमें कई सारी सर्विसेज आती हैं। जो भी सर्विस, जैसे आप रेस्टोरेंट में जाके खाना खा रहे हैं सर सर्विस मिल रही है, सर आप मूवी देखने जा रहे हैं सर सर्विस मिल रही है, टीचर आपको पढ़ा रहा है सर सर्विस मिल रही है, डॉक्टर के पास आप अपने हेल्थ केयर चेकअप के लिए जा रहे हैं सर सर्विस मिल रही है। ये सारी एक्टिविटीज भी tertiary sector में आती हैं। Like we require teachers, doctors, engineers and all those things, and जो पर्सनल सर्विसेज भी हमें प्रोवाइड कराते हैं like washerman, barbers, cobblers, lawyers, people to do administrative and accounting work, ये सब किसमें आएंगे? ये सब सर आएंगे tertiary sector में। I hope ये बात आपको एकदम क्लियर हो गई कि primary, secondary और tertiary sector कौन-कौन से होते हैं। In recent times certain new services has came up, जैसे जैसे हम देख रहे हैं, जैसे मैंने आपको अभी बताया कि टेलीकम्युनिकेशन, इंटरनेट सर्विसेज, एटीएम्स, ये सारी चीजें भी, you know, internet cafe, software companies, ये सारी भी नई नई सर्विसेज आना शुरू हो गई हैं। तो economic activities are grouped in three different categories, are highly interdependent. अब यहाँ पे आपको ये समझना है कि ये सारी जो economic activities हैं, ये तीनों जो on the basis of production है, ये इंटरडिपेंडेंट है, कोई भी इनमें से अपने आप में you know fully sufficient नहीं है। ये तीनों सेक्टर्स आपस में इंटर रिलेटेड और इंटरडिपेंडेंट है। कैसे? आइए कुछ एग्जांपल्स के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं कि सर अगर आप सपोज कीजिए कि एक फार्मर ने अपना शुगर केन तो प्रोड्यूस किया, बट उसने शुगर केन जो है वो शुगर मिल को नहीं बेचा, कि किसी फैक्ट्री को उसने कहा कि मैं शुगर केन नहीं बेचूंगा, तो क्या वो शुगर केन इंडस्ट्री या इंडस्ट्रियल सेक्टर जो है वो प्रोडक्शन कर पाएगा? डेफिनेटली नॉट सर। कि सपोज मेरी एक शुगर केन फैक्ट्री है जहां से मैं शुगर केन का इस्तेमाल करके गुड़ या शक्कर बना रहा हूं, बट अगर मुझे शुगर केन मिला ही नहीं तो क्या मैं प्रोडक्शन कर पाऊंगा? नहीं सर। तो इससे हमें क्या समझ आया कि सर secondary sector जो है वो primary sector पे डिपेंडेंट है। अब यहीं पे आपको एक चीज और समझनी है कि एक you know, कॉटन कल्टीवेशन है, एक फार्मर है जो कॉटन कल्टीवेशन कर रहा है, ठीक है, कॉटन कल्टीवेशन कर रहा है और उन्होंने एक फार्मर है कॉटन कल्टीवेशन कर रहा है और वो एक कंपनी को बेच रहा है, बट कंपनी ने इनकार कर दिया कि अब हम आपसे कॉटन नहीं लेंगे, हम फॉरेन कंट्रीज से कॉटन मंगवाना शुरू कर देंगे। तो क्या अब कॉटन प्रोड्यूसर जो है उसके कॉटन बनाने का कोई फायदा है? डेफिनेटली नॉट सर। क्या उसे कॉटन you know production से कोई फायदा मिलेगा? डेफिनेटली नॉट सर। तो अब यहाँ पर कॉटन प्रोड्यूसर जो है वो भी secondary sector पे डिपेंडेंट है कि सर primary sector में जो प्रोड्यूस हो रहा है secondary sector अगर उसे नहीं खरीदेगा तो there is no point of production then, क्योंकि कॉटन का अकेले फार्मर कुछ खुद नहीं कर सकता है, वो प्रोड्यूस कर ही इसीलिए रहा है ताकि उसे कंपनी में बेचे और उससे प्रॉफिट कमाए। तो यहाँ पर हमें क्या समझ आया कि primary sector भी कहीं ना कहीं टर्शरी सॉरी secondary sector में इंटरडिपेंडेंट है। नेक्स्ट हम आ जाते हैं कि farmer buy many goods such as tractors, pump set, electricity, pesticides, fertilizers. अब क्या हो कि अगर इन सब फर्टिलाइजर्स और पंप सेट्स के प्राइस बहुत बढ़ जाए तो फार्मर का जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो बढ़ जाएगा, या फिर ये सारी सर्विसेज मिलनी बंद हो जाएं या ये सारे इक्विपमेंट्स उन्हें मिलना बंद हो जाएं। तो अब इससे आपको क्या समझ आया कि सर primary sector जो है वो कहीं ना कहीं tertiary sector पे भी डिपेंडेंट है। People working in industrial and service sector need food. Imagine what would happen if there is strike by transporters and lorries refuse to take vegetables, milk, etc. from rural areas. Food will become scarce in urban areas, whereas farmers will be unable to sell their products. Again, पहली चीज क्या होगी कि secondary sector में मैन्युफैक्चरिंग के लिए ट्रांसपोर्टेशन ही नहीं हो पाएगा कि सर पॉइंट वन पे यहाँ से हमें you know जो वीट प्रोड्यूस हुआ है वो लेके फैक्ट्री तक जाना है ताकि उसके आगे मैन्युफैक्चरिंग कर सकें, ठीक है सर। अब इसको करने के लिए हमें चाहिए ट्रांसपोर्टेशन, बट ट्रांसपोर्टेशन ही नहीं मिल रहा है कि सर ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज ही नहीं है, बैंकिंग फैसिलिटीज ही नहीं है, क्या ये यहाँ से यहाँ ट्रेवल कर पाएगा? डेफिनेटली नॉट सर। तो अल्टीमेटली primary और secondary sector दोनों ही अफेक्ट होंगे tertiary sector के काम ना करने से। तो इससे हमें क्या समझ आया कि सर हर एक सेक्टर अपने आप में कहीं ना कहीं एक दूसरे के ऊपर इंटरडिपेंडेंट है, राइट। हर एक सेक्टर अपने आप में कहीं ना कहीं किसी तरीके से you know interdependent है और ये तीनों सेक्टर आपस में फ्री नहीं है या पूरी तरीके से सेल्फ सफिशिएंट नहीं है। तो there is an interdependence between the different sectors of economy, ठीक है। एक छोटी सी एक्टिविटी है जो आपको देखनी है और करनी है कि सर आखिर ये लोग किस किस सेक्टर में आएँगे, ठीक है। कि टेलर सर क्या कर रहा है, सर्विस प्रोवाइड करा रहा है, tertiary sector. Sir basket weaver primary sector, basket को वीव कर रहे हैं ना अब नेचुरल प्रोडक्ट का यूज करके। Flower cultivator primary sector, milk vendor sir primary sector, fisherman sir primary sector, priest tertiary sector, courier tertiary sector, workers in match factory sir secondary sector, money lender sir tertiary sector, services provide करा रहा है। गार्डनर uh, इसको हम primary sector में रख सकते हैं और tertiary sector में भी रख सकते हैं क्योंकि वो सर्विसेज प्रोवाइड करा रहा है।
पॉटर सर primary sector, मिट्टी का यूज करके नेचुरल प्रोडक्ट बना रहा है। Bee keeper sir primary sector, astronaut sir tertiary sector, call centre employ sir tertiary sector. ठीक है, तो इस तरीके से आप एन नंबर ऑफ एग्जांपल्स देख सकते हैं अपने आसपास जहां पर आपको कई सारे you know activities होती हुई दिखेंगी। और अब आप अब जनरल लाइफ में भी एनालाइज कर सकते हैं कि कौन सा व्यक्ति primary sector में काम कर रहा है, कौन सा व्यक्ति secondary sector में काम कर रहा है और कौन सा व्यक्ति tertiary sector में काम कर रहा है। तो अब जब हमने समझ लिया है कि आखिर अलग-अलग सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी में क्या-क्या टाइप का प्रोडक्शन होता है और किस सेक्टर को हम कैसे डिफाइन करते हैं, किन गुड्स के थ्रू डिफाइन करते हैं, किस लेवल पे क्या-क्या चीज़ें प्रोड्यूस हो रही हैं, तो अब हमें समझना है कि आखिर इन तीनों सेक्टर का कंट्रीब्यूशन कितना है इकोनॉमी के अंदर, कि आखिर कौन सा सेक्टर कितना प्रोड्यूस कर रहा है। क्योंकि सर तीनों सेक्टर अलग-अलग हैं तो तीनों के प्रोडक्शन भी अलग हैं, प्रोडक्शन अलग है तो उसकी जो वैल्यू प्रोड्यूस हो रही है वो भी अलग-अलग होगी। तो अब हमें ये समझना है कि आखिर कौन सा सेक्टर ज्यादा इंपॉर्टेंट है किसी भी इकोनॉमी के अंदर, तो हमें तीनों सेक्टर को कंपेयर करना पड़ेगा। <clears throat> हमें समझना पड़ेगा कि कैसे अलग-अलग जो एक्टिविटीज हैं उनमें कितना प्रोडक्शन हो रहा है। तो हमने ऑलरेडी देख लिया है कि सर अलग-अलग production activities in different sectors may it be primary, secondary और टर्शरी अलग-अलग अमाउंट ऑफ गुड्स प्रोड्यूस करती हैं और उनकी बहुत ही अलग-अलग वैल्यू होती है। और इसी तरीके से अलग-अलग सेक्टर्स में different number of peoples are also employed. तो अब जब हमें समझना है कि कौन सी you know particular sector कितना ज्यादा प्रोडक्शन कर रहा है, कितना ज्यादा कंट्रीब्यूशन दे रहा है पर्टिकुलर इकोनॉमी के अंदर, या कौन सा सेक्टर कितना ज्यादा डोमिनेंट है, तो हमें क्या करना होता है, हमें देखना पड़ता है उनका टोटल प्रोडक्शन और टोटल एम्प्लॉयमेंट की कितना वो प्रोडक्शन कर रहे हैं और कितने लोगों को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कर रहे हैं। अब हम इन गुड्स और वैल्यू सर्विसेज को कैसे काउंट करेंगे, हमें कैसे पता चलेगा कि किस सेक्टर में कितना प्रोडक्शन हो रहा है, कहां पे कितने लोग you know produce कर रहे हैं, कितना कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं। इतने सारे गुड्स एंड सर्विसेज हैं हमारी इकोनॉमी के अंदर, इतनी सारी चीजें हर रोज प्रोड्यूस हो रही हैं, कैसे कैसे हम इस चीज को you know tackle करते हैं, कैसे हम इस चीज को कंप्लीट करते हैं, कैसे हम हर एक चीज का रिकॉर्ड रखते हैं और कैसे हम उसको काउंट करते हैं। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए क्या किया जाता है, हम हर एक गुड की वैल्यू को डिसाइड करते हैं। ठीक है, हम एक हम हर एक गुड को नहीं काउंट करते हैं कि जैसा मैं आपको बताऊं कि सर एक पिन भी प्रोड्यूस हो रही है, कि सर एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस ठीक है वहां पे हम काउंट कर सकते हैं, बट कोई सर्विस मिल रही है उसको कैसे काउंट करेंगे हम। ठीक है, कि एक टीचर पढ़ा रहे हैं, हम कैसे काउंट करेंगे कि उसने कितना प्रोडक्शन किया, क्योंकि हम तो कुछ प्रोड्यूस कर ही नहीं रहे हैं। उस केस में क्या होता है कि सर जो भी गुड्स हैं या जो भी सर्विसेज हैं या जो भी मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, हम उनकी ओरिजिनल वैल्यू को लेकर चलते हैं। ठीक है, हम वहां पे काउंट क्या करते हैं, उसकी वैल्यू, कि जो भी चीज प्रोड्यूस हुई वो कितने वैल्यू की हुई, कि कोई एक टीचर पढ़ा रहा है तो उसकी सैलरी पूरे साल में कितनी है। ठीक है, कोई एक फैक्ट्री वर्कर काम कर रहा है तो पूरे साल में उसकी सैलरी कितनी है, प्रोडक्शन अगर टोटल हुआ तो कितने अमाउंट का प्रोडक्शन हुआ, कि 50 कार बनी तो 50 कार का टोटल वैल्यू कितना है।
हम गुड्स को काउंट नहीं करते हैं, हम काउंट करते हैं उनकी वैल्यू को इन टर्म्स ऑफ मनी। ठीक है, तो हम क्या करते हैं कि sir to get around this problem economist suggest that the values of goods and services should be used rather than adding up the actual numbers. कि एक्चुअल नंबर ऑफ गुड्स जो प्रोड्यूस हो रहे हैं उनको ऐड करने की जगह हमें क्या करना है, हमें उनकी वैल्यू को एड अप करना है कि कितना प्रोडक्शन हो रहा है, क्या क्या प्रोडक्शन हो रहा है, आखिर कितने अमाउंट का वो प्रोडक्शन हुआ है। जब हम उसको ऐड करेंगे तो अल्टीमेटली हमें पता चल जाएगा कि किस सेक्टर से कितना प्रोडक्शन हो रहा है। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल लेके चलते हैं कि 1000 केजी ऑफ वीट प्रोड्यूस हुआ और वो आठ रुपए पर केजी के हिसाब से सोल्ड हुआ। सर 80,000 का यहाँ पे हमें प्रोडक्शन देखने को मिल रहा है। 5000 कोकोनट प्रोड्यूस हुए, दस रुपए से बेचे गए, सर पचास हजार का प्रोडक्शन हो रहा है। तो इसी तरीके से हम क्या करते हैं कि इवन सर्विसेज जो प्रोड्यूस हो रही हैं उनकी भी हम वैल्यू काउंट कर लेते हैं और उस वैल्यू को ऐड कर लेते हैं और उससे हमें पता चल जाता है कि किस सेक्टर से कितना प्रोडक्शन हो रहा है। बट यहां पे इस वैल्यू को काउंट करते टाइम एक चीज का ख्याल आपको रखना है कि हर एक गुड और सर्विस जो प्रोड्यूस हो रही है हम सबका काउंट नहीं लेते हैं। कैसे? एक छोटा सा एग्जांपल मैं देता हूं कि एक फार्मर है, उसने you know wheat बनाया, उसने वीट प्रोड्यूस किया और वीट किसको बेचा, जहां पे आटा बनता है। कितने रुपए सर? एट रुपए पर केजी के हिसाब से। अब इस फ्लोर मिल ने जहां पे आटा बन रहा है उसने उस वीट को खरीदा, उसने उस वीट को प्रोसेस किया और अब वो किस कितने रुपए में बेच रहा है सर? टेन रुपीज पर केजी में बेच रहा है। बिस्किट कंपनी ने टेन रुपीज पर केजी से वो आटा खरीदा और अब उससे बिस्किट बनाए और उसने एक केजी आटा से और उसमें तेल you know और जो भी चीजें उसमें मिलनी चाहिए सब मिला के उन्होंने बिस्किट प्रोड्यूस किया और चार पैकेट बिस्किट को उन्होंने साठ रुपए में बेचा। तो आपको क्या समझना है कि यहां पे हमें वीट का प्राइस नहीं देखना है, यहां पे हमें फ्लोर मिल ने कितना प्राइस लिया वो नहीं देखना, हमें किस चीज की वैल्यू देखनी है, हमें वैल्यू देखनी है बिस्किट की। कि जब आप मार्केट में बिस्किट खरीदने जा रहे हैं तो ऑलरेडी उनमें सारे गुड्स की वैल्यू जो है वो मिक्सड अप है। ऐसा नहीं है कि you know दुकानदार आपको बोलेगा कि नहीं आप गेहूं का अलग से पे कीजिए, फिर उसको हमने वो किया उसका अलग से पे कीजिए, नहीं, we need not to do it. हमें क्या करना होता है, हमें बस फाइनल गुड की वैल्यू को प्रोड्यूस करना होता है या उसे देखना होता है। तो इस चीज का ध्यान इकोनॉमिस्ट बहुत अच्छे से रखते हैं कि जब हम किसी भी पर्टिकुलर गुड्स का या प्रोड्यूस का वैल्यू ऐड कर रहे होते हैं तो हमें इंटरमीडिएरी गुड्स का वैल्यू ऐड नहीं करना है, क्योंकि फिर वो ओवरलैप हो जाएगा, मल्टीपल टाइम हम किसी भी गुड्स की वैल्यू को ऐड कर लेंगे। क्योंकि बिस्किट का जो वैल्यू है जो पंद्रह रुपए पर पैकेट है उसमें सारे ये वैल्यूज ऑलरेडी एडेड हैं कि सर वो वीट का प्राइस एडेड है, उसमें फ्लोर मिल का जो वो प्राइस एड है, इन्होंने खुद जो इन्वेस्टमेंट किया वो एडेड है, एंड अल्टीमेटली जो फाइनल प्रोडक्ट हमारे पास आया है वो पंद्रह रुपए का है। तो जब भी हम किसी भी गुड या सर्विस की वैल्यू को डिफाइन कर रहे होते हैं तो हमें इंटरमीडिएरी गुड्स की वैल्यू को ऐड नहीं करना होता है, हमें सिर्फ ऐड करना होता है फाइनल प्रोडक्ट की वैल्यू को। ठीक है, तो यहां पे बिस्किट क्या है पिछले एग्जांपल में, biscuits were the final goods जो कंज्यूमर के पास मिल रहे हैं। तो फाइनल गुड्स जो कंज्यूमर को मिल रहे हैं और जो गुड्स बीच में प्रोडक्शन के लिए यूज हो रहे हैं उनको क्या कहते हैं, इंटरमीडिएट गुड्स या इंटरमीडिएरी गुड्स। तो हम हमेशा फाइनल गुड्स की वैल्यू को ही प्रोड्यूस करते हैं, क्योंकि इंटरमीडिएट गुड्स की जो वैल्यू है वो ऑलरेडी एड अप हो चुकी है पिछले you know process of production में। तो फाइनल वैल्यू को ही हम हमेशा ऐड करते हैं और फाइनल वैल्यू को ही हम लेके चलते हैं कि sir this is the production.
कि अब हम उस केस में वीट की वैल्यू को ऐड नहीं करेंगे, ना हम फ्लोर मिल की, ना आटे, तेल, किसी की भी वैल्यू ऐड नहीं करेंगे, हम ऐड करेंगे सिर्फ बिस्किट की। कि सर पंद्रह रुपए का बिस्किट, वो उसमें सारी चीजें ऑलरेडी आ चुकी हैं। तो this is how we you know count in the economy कि किस, किसका कितना प्रोडक्शन हुआ है और वैल्यू कैसे हम डिसाइड करते हैं। तो इंटरमीडिएरी गुड्स को हमें ऐड नहीं करना है। अब हमें क्या समझना है कि जीडीपी क्या होता है। What is gross domestic product? The value of final goods and service produced in each sector during a particular year provides the total production of the sector of that year. कि सर जीडीपी क्या होती है? ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट कि विद इन अ कंट्री पूरे साल में जितने भी वैल्यू का प्रोडक्शन हुआ, may it be manufacturing, primary sector या सर्विसेज, उन सबको जब हम ऐड कर देते हैं तो हमें क्या मिलता है सर? हमें मिलता है जीडीपी। तो जीडीपी क्या होता है कि सर किसी भी कंट्री के अंदर पूरे साल के अंदर कितने वैल्यू का प्रोडक्शन हुआ, टोटल सारे सारे सेक्टर्स को मिला के टोटल कितना प्रोडक्शन हुआ, उसको कहा जाता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट या GDP. And the sum of production in three sectors gives what is called the gross domestic product of the country. कि हमने क्या देखा कि इकोनॉमी को हम कैसे स्टडी करते हैं सर, जितना भी पूरे साल में प्रोडक्शन हुआ गुड्स सर्विसेज का, किसी भी चीज का, उसकी वैल्यू हमें निकालनी है, उनकी सबकी वैल्यू को ऐड करना है। फाइनली जो पूरी वैल्यू ऐड होने के बाद जो हमारे पास फाइनल वैल्यू आती है उसको कहा जाता है जीडीपी। कि total production across the three sectors within a country, it is known as GDP of that country. तो आई होप अब से आपको जीडीपी क्लियर रहेगा कि जब भी हम जीडीपी की बात करते हैं, बोलते हैं ना कि इंडिया की जीडीपी इतनी है, अमेरिका की जीडीपी इतनी है, तो जब भी हम जीडीपी की बात कर रहे हैं तो मतलब हम क्या समझाना चाह रहे हैं कि उस पूरा पर्टिकुलर कंट्री में उस पूरे साल भर में कितना प्रोडक्शन हुआ, कितने वैल्यू के गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन हुआ। It is the value of all final goods and services produced within a country during a particular year. GDP shows how big the economy is. Economy क्या मैंने बताया ना, production, consumption and selling, investment. Sir ये जीडीपी हमें बताती है कि किसी भी कंट्री की इकोनॉमी जो है वो कितनी बड़ी, कितना प्रोडक्शन हो रहा है उनके यहाँ पे, कितना कंजप्शन हो रहा है, कितना इन्वेस्टमेंट हो रहा है, हर एक चीज का आइडिया हमें लग जाता है। In India the task of measuring GDP, India के अंदर जीडीपी को काउंट करने का टास्क किसका है? Ministry of Statistics and Programme Implementation. Central government की ये मिनिस्ट्री है, Ministry of Statistics and Programme Implementation. और ये Ministry of Statistics and Programme Implementation ये सेंट्रल गवर्नमेंट की अथॉरिटी है और ये लोकल लेवल गवर्नमेंट से पूरे डाटा को कलेक्ट करके, क्योंकि पूरे हर एक एरिया का डाटा एक अथॉरिटी तो नहीं ले सकता, तो क्या होता है कि हर एक स्टेट, हर एक स्टेट के अंदर भी हर एक डिस्ट्रिक्ट, एक डिस्ट्रिक्ट की एक अथॉरिटी होगी, वो वहां का डाटा पूरा कलेक्ट करेगी, ऐसे ही सारे डिस्ट्रिक्ट से की जाएगी, फिर उससे एक स्टेट का डाटा आएगा, पूरे स्टेट का डाटा कलेक्ट करने के बाद वो सेंटर को दिया जाएगा, सारे स्टेट्स के डाटा को ऐड करके सेंटर ये वैल्यू निकाल लेगा कि हाँ sir this is the total GDP of that particular country. But इसका जो पूरा मेन काम है ये कौन देखता है? Ministry of Statistics and Programme Implementation. Clear? तो जीडीपी काउंट करने का काम ये सेंट्रल गवर्नमेंट अथॉरिटी करती है। अब बात करते हैं historical changes in the sectors कि कैसे थ्रू आउट द हिस्ट्री अलग अलग सेक्टर्स का डेवलपमेंट होना शुरू हुआ। इतिहास में अगर आप बहुत पहले चले जाएं, मैं बात करूं इंडस वैली सिविलाइजेशन की, मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन की, इजिप्शियन सिविलाइजेशन की, जिन्हें रिवर वैली सिविलाइजेशन भी कहा जाता है, जिन्हें रिवर वैली सिविलाइजेशन भी कहा जाता है, वहां पर आप देखते हैं कि sir main form of occupation जो था वो था एग्रीकल्चर और पास्टोरल नोमैडिज्म कुछ हद तक, पास्टोरल नोमैडिज्म। और ये दोनों एक्टिविटी क्या है सर? Primary activity. तो एंशिएंट टाइम में may it be developed country और may it be developing country, कोई भी हो, हर जगह पे मेजर फॉर्म ऑफ ऑक्यूपेशन जो होता था वो होता था you know, uh, primary sector, या शुरुआत वहां पे जो हुई वो सिर्फ और सिर्फ primary sector से हुई। पूरी इकोनॉमी जो होती थी वो primary sector पे ही डिपेंडेंट होती थी। धीरे धीरे करके जब प्रोडक्शन ज्यादा होने लगा, सरप्लस प्रोडक्शन होने लगा, तो नए form of you know occupation आने लग गए कि सर पहले दस लोग थे और दस के दस लोग अपने लिए प्रोड्यूस कर रहे हैं तो सब एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व हैं। बट अब क्या हो गया कि न्यू एग्रीकल्चरल इंप्लीमेंट्स टेक्निक्स आने से क्या हो रहा है कि दस लोग बीस लोगों का खाना प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो बाकी के जो दस लोग बचे हुए हैं वो कुछ और काम कर सकते हैं क्योंकि उन्हें एग्रीकल्चर करने की जरूरत नहीं है, उन्हें खुद के लिए कोई भी फूड प्रोडक्शन करने की जरूरत नहीं है। तो अब उन्होंने नए नए काम करने शुरू किए। तो many other people they started taking up new activities, जैसे आर्ट एंड क्राफ्ट या फिर ट्रेडर्स या फिर और सारी चीजें उन्होंने करनी शुरू की। बाइंग और सेलिंग स्टार्ट हो गया, एक new trade you know, uh, consensus start हो गया, एक पूरा स्टेट सिस्टम स्टार्ट हो गया। ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्टर्स, एडमिनिस्ट्रेटर्स, आर्मी, इन सब में लोग जाने लगे क्योंकि फूड प्रोडक्शन पे अब उन्हें फोकस नहीं करना है। क्योंकि पहले क्या हो रहा था कि लोगों को सबसे primary खाना प्रोड्यूस करना है, अपने लिए खाना ढूंढना है। बट जब एग्रीकल्चर होने लगा और एग्रीकल्चर थोड़ा ज्यादा होने लगा, खाने का प्रॉब्लम खत्म हो गया। अब पांच या दस लोग पूरे सौ लोगों के लिए खाना प्रोड्यूस कर सकते थे, तो बाकी के सर बचे हुए नब्बे लोग क्या करेंगे, वो अलग-अलग एक्टिविटीज करने लगेंगे। तो सबसे शुरुआत पहले होती है primary sector से ही, बट आगे चल के एग्रीकल्चर में ग्रोथ होने के कारण, सरप्लस प्रोडक्शन होने के कारण, अब वो secondary sectors में भी इन्वॉल्व होना शुरू हो गए। बट अभी भी यहाँ पे आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि अभी भी जो मेजर प्रोडक्शन हो रहा है या जो ज्यादा से ज्यादा लोग इन्वॉल्व हैं वो अभी भी primary sector में ही है और अभी भी इसी सेक्टर में सबसे ज्यादा इन्वॉल्व है, क्योंकि बाकी सारी एक्टिविटीज का ग्रोथ उतना नहीं हो रहा है और वहां पे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज भी उतनी ज्यादा नहीं है। ओवर मैनी ईयर्स ये सिस्टम चलता गया, नए नए इन्वेंशंस होते गए, नई नई मशीनरी आती गई, नए नए गुड्स एंड सर्विसेज की नीड्स आने लगी। उसके बाद आई मशीन्स। मशीन्स आने के बाद शुरू हुआ यू नो इंडस्ट्रियलाइजेशन, और इंडस्ट्रियलाइजेशन के आने से शुरू हुआ सर फैक्ट्री वर्क, कि सर फैक्ट्रीज का डेवलपमेंट होना शुरू हुआ, इंडस्ट्रीज का डेवलपमेंट होना शुरू हुआ। अब क्या हुआ कि सर ये जो एक्स्ट्रा लोग थे अब इन्होंने फैक्ट्री में काम करना शुरू किया, दे बिकेम फैक्ट्री वर्कर्स, और यहां से राइज होना शुरू होता है secondary sector का। People began to use many more goods that were produced in factories at cheap rates. Secondary sector gradually became the most important in total production and employment. अब यहां पर जब इंडस्ट्रियल बूम आया, अगर आप या रिलेट कर पा रहे होंगे, इंग्लैंड में जो शुरू हुआ था पर्टिकुलरली, जब ये इंडस्ट्रियल बूम आया और इंडस्ट्रीज का ग्रोथ होना शुरू हुआ तो large number of people were employed in agriculture और सॉरी इंडस्ट्रीज। फैक्ट्री वर्कर की तरह उन्होंने काम करना शुरू किया। फैक्ट्रीज में नए नए गुड्स प्रोड्यूस होने शुरू हुए, नए नए गुड्स चीप रेट में प्रोड्यूस होना शुरू हुए तो लोगों का लाइफस्टाइल बढ़ना शुरू हुआ, लाइफस्टाइल बढ़ना शुरू हुआ तो गुड्स की डिमांड बढ़नी शुरू हुई।
डिमांड बढ़नी शुरू हुई तो प्रोडक्शन और बढ़ाना पड़ा। अब इससे क्या हो रहा है कि एग्रीकल्चर में अभी तक primary sector में ज्यादा लोग इन्वॉल्व थे और ज्यादा प्रोडक्शन भी हो रहा था, बट इंडस्ट्रियल सेक्टर आने के बाद ये सिनेरियो चेंज हो गया। Now secondary sector became more important, production जो है वो secondary sector में बहुत ज्यादा बढ़ गया है। और अब अगर आप देखेंगे तो गुड्स और people employed and total production वो सब कहां पे ज्यादा हो रहा है, secondary sector में। तो ये मिडिल एजेस के बाद से आप देखेंगे कि secondary sector का राइज होना शुरू हो जाता है। ठीक है सर, secondary sector में बहुत तेजी से प्रोडक्शन होना शुरू हुआ, लोगों की लाइफस्टाइल बढ़नी शुरू हुई, लाइफस्टाइल अच्छी होनी शुरू हुई, इनकम बढ़नी शुरू हुई, तो ओवर पास्ट हंड्रेड ईयर्स शुरू हो गया tertiary sector की। अब नई नई सर्विसेज की शुरुआत आने लगी, लोगों ने ट्रिप पे जाना शुरू किया, उन्हें रिक्रिएशन की जरूरत पड़ने लगी, तो सर नई नई सर्विसेज का डेवलपमेंट होना शुरू हुआ। एंड पिछले सौ सालों में या पिछले पचास सालों में आप देखेंगे तो service sector became the most important sector की अब secondary sector से भी हटके ज्यादा से ज्यादा लोग जो हैं वो एम्प्लॉयड हैं सर्विस सेक्टर में, राइट right? अगर आप लोग वीडियो देख रहे हैं तो आप भी जानते हैं आपके घरों में भी आपके फादर या मोस्ट ऑफ द फैमिलीज में ऐसा होता है कि फादर या मदर जो है वो सर्विस सेक्टर में ही एम्प्लॉयड हैं, टीचर हैं या कोई गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं। ऑल्दो अभी भी secondary और primary sector में हैं कई सारे लोग, बट मेजरली जो है वो अब सर्विस सेक्टर में इन्वॉल्व हो चुके हैं, राइट। तो this is how you can understand कि थ्रू आउट द टाइम कैसे primary sector से शिफ्ट हुआ secondary sector की ओर ध्यान, और फिर secondary sector से पूरा जो सेंटर ऑफ अट्रैक्शन है वो शिफ्ट होकर tertiary sector में आ गया है। और आज अगर आप डेवलपिंग कंट्रीज की पॉपुलेशन को देखेंगे, सॉरी डेवलप्ड कंट्रीज की पॉपुलेशन को देखेंगे तो maximum people of developed countries, USA, America, you know Europe की मैं बात करूं, जापान की मैं बात करूं, चाइना की बात करूं, maximum number of people are involved in service sector only. So this is how throughout the history different sectors have you know changed their contribution in the economy, and present time में अगर आप देखेंगे तो सर्विस सेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है। इंडिया की मैं अगर बात करूं तो इनिशियली जब आप देखते हैं कि सर 1973-74 का ये डाटा है और ये 2013-14 का डाटा है। 73-74 में अगर आप देखेंगे तो primary, secondary और tertiary sector का जो कंट्रीब्यूशन था वो ऑलमोस्ट सेम है, बट वहीं पे आप 2013-14 का अगर डाटा देखते हैं तो primary sector का कम हो गया है, tertiary sector, secondary sector का थोड़ा ज्यादा है, tertiary sector का सबसे ज्यादा है। Same was the pattern which was followed in India over the 40 years between 1973 and 74 and 2013-14. While production in all the sectors had increased, it has increased most in tertiary sector. और इसी कारण से 2013-14 में इंडिया की मैं पर्टिकुलरली बात करूं, large number of people they were involved in tertiary sector production only. Now why is this tertiary sector becoming more important in India? कि ऐसा क्या हुआ कि tertiary sector इंडिया में इतना इंपॉर्टेंट हो गया? क्योंकि इंडिया की भी अगर मैं बात करूं तो Indian economy for a very long time was completely dependent on agriculture only, right? और large number of people they were involved in agriculture only. But ऐसा क्या हुआ कि tertiary sector का राइज होना शुरू हो गया, tertiary sector का ग्रोथ होना शुरू हो गया? तो देयर आर मेनी फैक्टर्स, आइए समझते हैं उन सारे फैक्टर्स को। सबसे पहला क्या कि किसी भी कंट्री में कुछ बेसिक सर्विसेज हैं जो लोगों को चाहिए ही होती हैं, जैसे hospitals, educational institution, post and telegraph services, police station, court, village administrative offices, municipal corporation, defence, transport, banks, insurance companies etcetera. ये कुछ ऐसी सर्विसेज हैं जिनको हम बेसिक सर्विसेज कहते हैं। ये सर्विसेज तो सर हमें चाहिए ही होती हैं हर एक लेवल पे।
अब इनको क्या कहा जाता है सर? बेसिक सर्विसेज। तो in a developing country the government has to take responsibility for these provision कि एक डेवलपिंग कंट्री के अंदर तो सबसे पहले ये जरूरी होता है कि लोगों को बेसिक सर्विसेज प्रोवाइड कराई जाए। इंडिया जब 1947 में आजाद हुआ तो सबसे पहला टारगेट यही था कि लोगों को बेसिक सर्विसेज तो प्रोवाइड कराई जाए ताकि उनकी लाइफस्टाइल बेटर हो जाए। अब सर्विसेज प्रोवाइड कराने के लिए सर्विस सेक्टर का राइज होना शुरू हुआ, सर्विस सेक्टर का राइज हुआ तो अल्टीमेटली ज़्यादा से ज़्यादा लोग tertiary sector में जाना शुरू हुए और उसका प्रोडक्शन भी बढ़ गया। The development of agriculture and industry leads to the development of services. अब जैसे जैसे एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री का डेवलपमेंट होता है तो सर्विसेज भी उतनी चाहिए, जैसे transportation, trade, storage and banking, all these things. Sir definitely tertiary sector का राइज यहाँ से भी होना शुरू होता है। उसके बाद हम देखते हैं कि इनकम लेवल जैसे जैसे लोगों के बढ़ना शुरू होते हैं वैसे वैसे लोगों को नई नई चीज़ों की डिमांड आनी शुरू होती है। जैसे उन्हें रिक्रिएशन चाहिए, जैसे they have to go out for eating, tourism चाहिए, शॉपिंग चाहिए, प्राइवेट हॉस्पिटल्स चाहिए, private school, professional training, you know अगर आप देखें कि आज के टाइम पे कितने सारे स्टेडियम, प्ले ग्राउंड्स वो सब बन चुके हैं। N number of services are there. लोगों को नई नई सर्विसेज चाहिए क्योंकि उनकी इनकम बढ़ती जा रही है। So this has also led to the development of tertiary sector, या फिर मैं बात करूं सर्विस सेक्टर की। Over the past decade or so certain new services are also included in this sector की अब कुछ ऐसी नई सर्विसेज आ गई हैं पिछले यू नो 10-20 सालों में जहां पर सर्विस सेक्टर का एक्सपांशन और हो गया है। और यहाँ पे सबसे मेजर आता है टेलीकम्युनिकेशन, इंटरनेट। आज आप मोबाइल इंटरनेट देख लीजिए, वाईफाई देख लीजिए, इन सब जगहों पे भी N number of people are involve, ठीक है। और इन सेक्टर ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हो गए, ये सारी चीजें, N number of things are coming up. और इन चीजों में भी सर्विस सेक्टर का जो ग्रोथ है वो बहुत ही ज्यादा हुआ है, ठीक है। और इन सारी सर्विसेज का जो एक्सपांशन है अभी भी बहुत तेजी से चल रहा है and large number of people are also employed in this particular sector. तो अब आपने क्या देखा कि सर tertiary sector का ग्रोथ जो इंडिया के अंदर हमें देखने को मिलता है पर्टिकुलरली, जहां पे इंडिया आज से 50 या 100 साल पहले मेनली primary sector कंट्री थी, आज वो tertiary sector पर बेस्ड हो गई और इंडिया की मेजर इकोनॉमी जो है वो tertiary sector से डिराइव हो रही है। बट आपको एक चीज याद रखनी है कि tertiary sector भी उतना इवन नहीं है, अलग अलग टाइप के लोग जो हैं वो इस tertiary sector में इन्वॉल्व हैं। कुछ जगहों पे लिमिटेड स्किल्ड लेबर इन्वॉल्व है और कुछ जगहों पे अनस्किल्ड लेबर्स हमें देखने को मिलते हैं। तो ये जो हाईली स्किल्ड और यू नो एजुकेटेड वर्कर्स हैं इनकी संख्या बहुत कम है, जिनका पे स्केल बहुत अच्छा है, बहुत यू नो अच्छी लाइफस्टाइल ये जी रहे हैं। अभी भी इंडिया के अंदर जो मेजर पॉपुलेशन है वो अनस्किल्ड वर्क में इन्वॉल्व है, like shopkeepers, repair person, transport person etcetera. और अभी भी इंडिया का जो tertiary sector है वहां पे मेजरली जो लोग इन्वॉल्व हैं वो लो पेड और अनस्किल्ड जॉब में इन्वॉल्व हैं। तो tertiary sector का ग्रोथ भी हमें उतना यूनिफॉर्म देखने को नहीं मिलता है। These people barely manage to earn a living and yet they perform these services because no alternative opportunities for work are available to them. कि although वो सर्विस सेक्टर में इन्वॉल्व तो हैं बट उनकी इनकम बहुत कम है। एक रिक्शा पुलर की मैं बात करूं, एक ऑटो चलाने वाले की मैं बात करूं, कितना ही पैसा कमा लेता होगा वो।
नथिंग सर। मैं एक हाउस हेल्प की बात करूं, मैं एक कुक की बात करूं, मैं एक you know सफाई करने वाले की बात करूं, कितना पैसा वो कमाता होगा? Sir barely he is able to manage his living, but still he has nothing to do, तो उसको ये काम करना पड़ रहा है। तो ऑल्दो सर्विस सेक्टर का ग्रोथ हमें देखने को मिल रहा है और उसकी इंपॉर्टेंस भी बढ़ रही है, but one thing you have to keep in mind कि there is only a part of this service sector which is growing in importance, not the whole service sector. तो अब आप देखिए कि हमने economy में सर्विस सेक्टर का ग्रोथ तो देख लिया है कि सर कैसे economy में अलग-अलग सेक्टर्स का कितना कंट्रीब्यूशन है। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो एस्पेक्ट आ जाता है कि अब ये सेक्टर्स कितने लोगों को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करा रहे हैं। तो सर ये बहुत ही कॉन्ट्रास्टिंग है कि हमने देखा कि primary sector का इंपॉर्टेंस जो है कंपैरेटिवली कम हो गया है, secondary sector का थोड़ा ज्यादा, टर्शरी का सबसे ज्यादा। बट स्टिल अगर आप इसी चीज को एम्प्लॉयमेंट में देखेंगे तो अभी भी सर primary sector में सबसे ज्यादा लोग इन्वॉल्व हैं as compare to secondary and tertiary sector. और tertiary sector जो लार्जेस्ट जीडीपी का कंट्रीब्यूशन कर रहा है वहां पे अभी भी बहुत मार्जिनलाइज्ड और बहुत ही मिनिमल पॉपुलेशन जो है वो इन्वॉल्व है। जैसे अगर आप देखें कि ये है डिफरेंट you know sectors का शेयर जीडीपी में कि 1973-74 में primary sector का इतना शेयर है, secondary का इतना, टर्शरी का इतना। Then उसके बाद धीरे धीरे करके ये कम हो जाता है, primary का बहुत कम हो गया है, secondary का और टर्शरी का सबसे ज्यादा। बट वहीं पे आप एम्प्लॉयमेंट देखिए कि सर यहाँ पर 40% ये सिर्फ जीडीपी में कंट्रीब्यूट कर रहा है, लेकिन पॉपुलेशन 74% इन्वॉल्व है। ये सिर्फ और सिर्फ क्या कहते हैं सर, you know हम बात करते हैं कि uh, इसका जो कंट्रीब्यूशन है वो सिर्फ और सिर्फ 10% है, ठीक है, इसका सिर्फ और सिर्फ 10% है। सर 10% के बाद इनमें 11% जो पॉपुलेशन है वो इन्वॉल्व है। और मैं उसके बाद अगर tertiary sector की बात करूं तो सर ऑलमोस्ट यहाँ पर मुझे देखने को मिलता है कि फिफ्टी परसेंट जो प्रोडक्शन है वो tertiary sector में हो रहा है, लेकिन पॉपुलेशन सिर्फ 15% इसमें एम्प्लॉयड है। 2013-14 की बात करते हैं सर, सिर्फ कुछ 10 और 12% जो है यहाँ पर जीडीपी में कंट्रीब्यूशन है, 49% लोग अभी भी primary sector में एम्प्लॉयड हैं। secondary sector की मैं बात करता हूं तो सर आप लेकर चलिए ऑलमोस्ट यहां पर you know 18% का जो है प्रोडक्शन हो रहा है, जीडीपी में कंट्रीब्यूशन है, 24% लोग इन्वॉल्व हैं। एंड इन दोनों को हटाने के बाद 80% जो जीडीपी का कंट्रीब्यूशन है वो tertiary sector का है, लेकिन सिर्फ 27% people are employed in tertiary sector. Can you see this contrast? आपको समझ आ रही होंगी बातें कि किस तरीके से ऑल्दो tertiary sector का इंपॉर्टेंस बढ़ता जा रहा है, जीडीपी में उसका कंट्रीब्यूशन बढ़ता जा रहा है, बट लोग अभी भी मेजरली primary sector में इन्वॉल्व हैं जिसका कंट्रीब्यूशन घटकर बहुत कम हो गया है। सिर्फ 12% या 11% of the GDP of an economy is dependent on primary sector, but still it is employing 49% of people. Sir कैसे इतने सारे लोग कैसे हैं? क्या ये किसी भी प्रकार से कोई सामंजस्य बना पा रहा है? Definitely not sir. And that is why you can see कि still India is a developing country, कि जीडीपी में कंट्रीब्यूशन tertiary sector का सबसे ज्यादा है, लेकिन एम्प्लॉयमेंट सबसे कम वहीं पर हमें देखने को मिल रहा है।
Why didn't a similar shift out of primary sector happen in case of employment? ऐसा क्यों? क्योंकि सर secondary और tertiary sector में इनफ जॉब्स क्रिएट ही नहीं हुई। जैसे अभी हमने बात की थी कि हाईली स्किल्ड और अनस्किल्ड लेबर्स, कि सर tertiary sector में हाईली स्किल्ड प्रोफेशनल्स चाहिए बट उतने हैं नहीं, तो sir limited number of people are employed और उन्हीं से ज़्यादा काम हो रहा है, और वो इतने लिमिटेड नंबर ऑफ पीपल ही जीडीपी में इतना ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं। इंडस्ट्रियल सेक्टर और इंडस्ट्रियल आउटपुट बढ़ा, प्रोडक्शन ऑफ गुड्स भी बढ़ा नाइन टाइम्स, यू नो नौ गुना ज़्यादा बढ़ा, लेकिन अभी भी वहां पर जो एम्प्लॉयमेंट है वो बहुत कम है, सिर्फ और सिर्फ थ्री टाइम जो है एम्प्लॉयमेंट बढ़ने को हमें देखने को मिलता है कि सर tertiary sector में प्रोडक्शन फोर्टीन टाइम्स बढ़ा, लेकिन आप देखेंगे कि जो एम्प्लॉयमेंट रेट है वो अभी भी सिर्फ फाइव टाइम्स ही हमें देखने को मिलता है। And even today large number of people जो है वो अभी भी primary sector में काम कर रहे हैं, जो कि मेनली एग्रीकल्चर है, जिसका सिर्फ और सिर्फ जो जीडीपी में कंट्रीब्यूशन है वो वन सिक्स्थ है। और secondary और tertiary sector जहां पे सबसे ज्यादा प्रोडक्शन हो रहा है वहां पे कुछ ही number of people are employed, that's it, सिर्फ कुछ ही number of people are employed in this particular secondary and tertiary sector. तो इसका मतलब क्या हुआ कि सर एग्रीकल्चर में जो लोग काम कर रहे हैं वो उतना प्रोडक्शन नहीं कर रहे हैं, तो इसका मतलब क्या सर, दे आर अनएम्प्लॉयड, ठीक है, वो क्या है, they are unemployed. What it means is that there are more people in agriculture than is necessary, कि सर एग्रीकल्चर में जितने रिक्वायर्ड हैं उससे कहीं ज्यादा पीपल एम्प्लॉयड हैं। So even if you move out few people out of production, production affect नहीं होगा। कि सर एग्रीकल्चर में जो लोग काम कर रहे हैं वो इंडिया के अंदर अंडर एम्प्लॉयड हैं। कि सर एक खेत में दस लोग काम कर रहे हैं और वो हंड्रेड के जी प्रोड्यूस कर रहे हैं, उसी खेत में ये पांच लोग भी अगर काम करेंगे तो भी वो हंड्रेड के जी प्रोड्यूस कर लेंगे। तो बेसिकली ये जो एक्स्ट्रा पांच लोग हैं, क्या इनका कोई भी इन्वॉल्वमेंट है, कोई भी हेल्प कर पा रहे हैं ये? Definitely not sir. Per capita involvement या पर कैपिटा प्रोडक्शन की मैं बात करूं तो इन पांच लोगों का पर कैपिटा प्रोडक्शन जीरो है। दैट मींस व्हाट कि सर ऑल्दो वो एम्प्लॉयड दिख रहे हैं, ऑल्दो वो कुछ काम कर रहे हैं, but practically they are under employed, और इसी को कहा जाता है डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट। ठीक है, कि मैं बात करूं लक्ष्मी जी के बारे में कि वो एक स्मॉल फार्मर, एक स्टोरी दी गई है, उनके पास टू हेक्टेयर अनइरिगेटेड लैंड है जहां पे इरिगेशन की कोई भी फैसिलिटी नहीं है, वो सिर्फ रेन पर डिपेंड करते हैं और वो ज्वार और अरहर प्रोड्यूस करते हैं। उनके घर के पांचों मेंबर जो हैं इस प्रोडक्शन एक्टिविटी में इन्वॉल्व होते हैं और उनके पास और कोई भी काम नहीं है कहीं पे जाने के करने के लिए। अब आप क्या देखेंगे कि ऑल दो सभी लोग काम कर रहे हैं बट स्टिल उनका जो लेबर लेबर एफर्ट है उसका कुछ लोगों का जो लेबर एफर्ट है उससे कुछ भी प्रोडक्शन नहीं मिल रहा है। ठीक है, this is the situation of under employment where people are apparently working, और इसी सिचुएशन को कहते हैं अंडर एम्प्लॉयमेंट कि सर काम करते हुए सभी दिख रहे हैं, सभी दिख रहे हैं कि सभी लोग काम कर रहे हैं, बट अल्टीमेटली सभी का जो पर कैपिटा प्रोडक्शन है वो इक्वल नहीं है, और अगर उनमें से हम कुछ लोगों को हटा भी देंगे तो प्रोडक्शन किसी भी तरीके से अफेक्ट नहीं होगा। इसे कहा जाता है अंडर एम्प्लॉयमेंट, या फिर मैं बात करूं डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट कि यहाँ पर लोग अपने पोटेंशियल से कम काम कर रहे हैं, कि अगर वो पांच लोग कहीं और जाके, दो लोग कहीं और भी जाके काम करने लगेंगे तो शायद एक्स्ट्रा प्रोडक्शन हो जाएगा, कहीं और वो एक्स्ट्रा प्रोड्यूस कर सकते हैं, बट उसी खेत के अंदर वो पांच लोग काम कर रहे हैं और प्रोडक्शन अभी भी सेम है, no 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 per capita production is coming up, कोई भी उससे फायदा नहीं हो रहा है। तो इसी को कहा जाता है अंडर एम्प्लॉयमेंट, जब व्यक्ति अपने पोटेंशियल से कम काम करता है।
This kind of underemployment is hidden in contrast to someone who does not have a job and is clearly visible as unemployed. ये जो अंडर एम्प्लॉयमेंट है ना, ये काइंड ऑफ ऐसा डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट है। कैसा कि सर एक तो व्यक्ति अनएम्प्लॉयड होता है जो दिख रहा है कि घर पे बैठा है कुछ नहीं कर रहा है, तो वो तो हमें पता है कि अनएम्प्लॉयड है, बट यहाँ पे सब लोग काम तो कर रहे हैं बट प्रोडक्शन कुछ खास ऐसा एक्स्ट्रा हो नहीं रहा है, उनके कॉन्ट्रीब्यूशन से कुछ ऐसा खास हो नहीं रहा है, और इसी को कहा जाता है डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट। डिसगाइज का मतलब क्या होता है? भेस बदल कराना। तो this is known as disguised unemployment, कि दिख रहा है कि एम्प्लॉयड हैं बट उनके प्रोडक्शन से कोई भी मेजर हमें you know, profit नहीं मिल रहा है या कोई भी मेजर कंट्रीब्यूशन नहीं हो रहा है प्रोडक्शन एक्टिविटी के अंदर। तो अब आगे हम बात करें कि वहीं पे लक्ष्मी जी के गांव में एक लैंडलॉर्ड हैं जिनका नाम है सुखाराम। अब वो अगर आए और लक्ष्मी जी की फैमिली से दो लोगों को लेकर चले जाएं, अपने खेत में काम कराने लगे और बदले में उन्हें कुछ वेजेस या पेमेंट पे करने लगे, तो शायद लक्ष्मी जी की इनकम जो है वो थोड़ी सी और बढ़ जाएगी, राइट। तो उस केस में जो पांच लोग जिनमें से दो लोगों का अभी कोई भी इनपुट नहीं आ रहा था, अगर वो कहीं और जाके कुछ और काम करना शुरू करेंगे तो शायद एक्स्ट्रा वेजेस के आने के कारण जो ओवरऑल इनकम है फैमिली की वो बढ़नी शुरू हो जाएगी। और इसी कारण से आप देखेंगे कि जब वो पांच लोगों में से दो लोगों की जरूरत नहीं है, तो अगर उन लोगों को कहीं और हम कुछ और एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड कराएं तो शायद कहीं ना कहीं ओवरऑल economic development में वो बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे। और ये कहानी सिर्फ लक्ष्मी जी की नहीं है, ऐसे ना जाने कितने ही लोग हैं इंडिया के अंदर जो डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट में जूझ रहे हैं, डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट में फंसे हुए हैं, जहां पर उनकी संख्या की उतनी जरूरत है नहीं लेकिन फिर भी वो उतना ज्यादा उसमें इन्वॉल्व हैं। तो अगर हम इस पूरी पॉपुलेशन को जो कि एक पर्टिकुलर एम्प्लॉयमेंट के अंडर एक्स्ट्रा है उसको हटा दें तो भी उस पर्टिकुलर प्रोडक्शन पे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर हम उस एक्स्ट्रा पॉपुलेशन को कहीं और एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करा देते हैं तो सर डेफिनेटली वो एक ओवरऑल you know income जो फैमिली की आ रही है उसमें बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे और एक ओवरऑल economic development में भी बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे। ये अंडर एम्प्लॉयमेंट सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर में नहीं, हमें कई सारे सेक्टर्स में देखने को मिलता है। जैसे हम बात करें, कई सारे कैजुअल लेबर्स होते हैं जो अर्बन एरियाज में रह रहे होते हैं। आपने देखा भी होगा कि आपके घरों के आसपास या जिस भी पर्टिकुलर सिटी में आप रह रहे होते हैं वहां पे कहीं ना कहीं एक स्लम का डेवलपमेंट भी होता है। वो क्यों हो रहा है? क्योंकि सर जितने लोगों की जरूरत है उससे ज्यादा लोग माइग्रेट करके अर्बन एरियाज में आ गए हैं। अब उनके पास करने के लिए काम नहीं है, बस वो you know छोटी मोटी इनकम के लिए कहीं ना कहीं इन्वॉल्व हैं, लेकिन सर कुछ उससे इनकम खास आ नहीं रही है एंड इसके कारण वो लोग भी अंडर एम्प्लॉयमेंट में है या वो लोग भी अंडर एम्प्लॉयड हैं। जैसे मैं बात करूं कि पेंटर्स, प्लम्बर्स, रिपेयर पर्सन और भी जो ऑड जॉब्स कर रहे होते हैं सिटी के अंदर, वो सब भी अंडर एम्प्लॉयड होते हैं या फिर डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट में फंसे हुए होते हैं एंड उनको हर रोज वर्क भी नहीं मिलता है। तो हमें इससे क्या समझ आ रहा है कि सर ये जो अनएम्प्लॉयमेंट और अंडर एम्प्लॉयमेंट का इशू है ये एक मेजर इशू है, सिर्फ और सिर्फ एक सेक्टर में नहीं बल्कि कई सारे सेक्टर्स में। तो अब हमें कोशिश क्या करनी है कि नए नए तरीके निकाले जा सकें जिससे कि इन लोगों को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कराया जा सके। अब वो तरीके क्या हो सकते हैं?
मैं एग्रीकल्चर की ही बात करता हूं। तो हमने क्या देखा कि लक्ष्मी जी का जो टू हेक्टेयर का प्लॉट है वो अनइरिगेटेड है, मतलब वहां पर इरिगेशन की कोई भी फैसिलिटी नहीं है। अब सपोज गवर्नमेंट थोड़ा सा एक्सपेंडिचर करके कुछ गवर्नमेंट फैसिलिटीज प्रोवाइड कराना शुरू कर, you know irrigation facilities provide कराना शुरू कर दे, उनके घर के आसपास you know well construct करवा दे या फिर कैनाल्स बना दे, तो सर वहां पे उनके लैंड में इरिगेशन होना शुरू हो जाएगा। और इरिगेशन होने से क्या होगा कि अब पूरे साल में वो दो बार क्रॉप उगा सकते हैं। अभी क्या कर रहे हैं कि जब मानसून आ रहा है सिर्फ तभी वो क्रॉपिंग कर पा रहे हैं, बाकी के पूरे साल वो कोई भी फसल नहीं उगा पा रहे हैं। लेकिन अगर इरिगेशन फैसिलिटीज आ जाती हैं तो वो पूरे साल भर अपनी जमीन पर खेती कर सकते हैं। और जब उनका एक हेक्टेयर लैंड पे ऑलरेडी वीट उगा हुआ है, दूसरे हेक्टेयर पे वो कुछ और काम भी कर सकते हैं, तो बाकी के जो बचे हुए लोग हैं वो भी उसी लैंड में काम करके ओवरऑल प्रोडक्टिविटी जो है वो उसे बढ़ा सकते हैं। एंड अल्टीमेटली सभी लोग एम्प्लॉयड हो सकते हैं एंड प्रोडक्शन में भी उनका इंपॉर्टेंट रोल जो है वो हमें देखने को मिल सकता है। सिर्फ इरिगेशन ही नहीं, अब मैं अगर बात करूं कि सपोज एक डैम कंस्ट्रक्ट हो जाता है और कैनाल्स बनने शुरू हो जाते हैं, अब कंस्ट्रक्शन के टाइम पे भी तो हमें लेबर फोर्स चाहिए, तो विद इन द विलेज जब हम कोई डैम या कैनाल का कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं तो सर हमें वहां पे लेबर्स चाहिए। तो व्हाट वी कैन डू कि उसी गांव से जो लोग अंडर एम्प्लॉयड हैं या जो लोग अनएम्प्लॉयड हैं जिनके पास कोई भी जॉब नहीं है, हम लेबर फोर्स को वहीं से एम्प्लॉय कर लें सर डेफिनेटली। तो उस गांव में डैम भी बन जाएगा और उस गांव के जो लोग हैं जो अंडर एम्प्लॉयड हैं या जिनके पास कोई भी एम्प्लॉयमेंट नहीं है, अल्टीमेटली उन्हें भी कुछ वक्त के लिए एम्प्लॉयमेंट मिल जाएगा। और इरिगेशन के आ जाने से ओवरऑल एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी भी बढ़ जाएगी। तो टू फोल्ड तरीके से ये हमें हेल्प करेगा। अब हम बात करते हैं कि सपोज लक्ष्मी जी और you know irrigation facility सबको प्रोवाइड करा दी गई, अब जो लोग हैं गांव में रह रहे हैं वो पहले से ज्यादा प्रोडक्शन करने लग गए हैं। अब सर प्रोडक्शन कर रहे हैं तो उन्हें ट्रांसपोर्टेशन की जरूरत पड़ेगी क्योंकि उन्हें उसे बेचना है मार्केट में ले जाके, उन्हें स्टोरेज की जरूरत पड़ेगी, उन्हें गोडाउन्स की जरूरत पड़ेगी, उन्हें you know और भी बहुत सारी बैंक्स की जरूरत पड़ेगी। तो अब अगर गवर्नमेंट कुछ पैसा इन्वेस्ट करके ट्रांसपोर्टेशन में डेवलप करना शुरू कर दे, स्टोरेज फैसिलिटीज को डेवलप करना शुरू कर दे, बेटर रोड्स डेवलप करना शुरू कर दे, मिनी ट्रक्स चलाना शुरू कर दे, तो सर अल्टीमेटली फार्मर्स को भी इससे फायदा होगा, उनका क्रॉप्स इजीली मार्केट तक पहुंच भी पाएगा और इस पूरी प्रोसेस में भी बहुत सारी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जो हैं वो प्रोवाइड हो पाएंगी कि सर आप you know transportation में काम कर सकते हैं, आप रोड कंस्ट्रक्शन में काम कर सकते हैं, स्टोरेज फैसिलिटीज में काम कर सकते हैं। और लक्ष्मी जी की जो जरूरत है वो सिर्फ वाटर तक कंफाइंड नहीं है, उन्हें चाहिए सर कुछ क्रेडिट भी, क्योंकि एग्रीकल्चर करने के लिए सर पैसा तो चाहिए ही। तो अगर government cheap you know credit भी प्रोवाइड कराने लग जाए कम दामों में, वो भी सर उनको बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। उसके अलावा उन्हें कई सारी एक्स्ट्रा जो you know सामान होते हैं उसकी भी जरूरत है, जैसे seed, fertiliser, agricultural equipment, pump. अब अगर पुअर फैमिली से आ रहे हैं तो वो इन सब चीजों को you know बोरो नहीं कर पा रहे हैं, इन सब चीजों को अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, जिसके कारण उनके एग्रीकल्चर में अल्टीमेट इफेक्ट पड़ रहा है। तो अब अगर गवर्नमेंट उन्हें चीप रेट ऑफ इंटरेस्ट पे क्रेडिट प्रोवाइड कराना शुरू कर दे, पैसे प्रोवाइड कराना शुरू कर दे, तो सर वो अल्टीमेटली इन सारी चीजों को अफोर्ड कर पाएंगी और एग्रीकल्चर अच्छे से कर पाएंगी।
अच्छा एग्रीकल्चर होगा अच्छे इनपुट के साथ तो सर हमें आउटपुट भी अच्छा मिलेगा, अच्छे पैसे मिलेंगे। एंड अल्टीमेटली ये जो अनएम्प्लॉयमेंट, अंडर एम्प्लॉयमेंट या फिर ये जो पॉवर्टी का इशू है वो कहीं ना कहीं अपने आप में सॉल्व हो जाएगा। तो ये एक काम भी गवर्नमेंट कर सकती है कि गांव के लोगों को चीप रेट पे क्रेडिट प्रोवाइड कराए, लोन प्रोवाइड कराए, जहां पर उन्हें हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट पे नहीं करना पड़ रहा है। एक और क्या चीज वो कर सकते हैं कि सर कहीं ना कहीं हमने देखा कि एग्रीकल्चर से जुड़ी हुई कुछ छोटी-छोटी यू नो इंडस्ट्रीज भी होती हैं जो डेवलप हो सकती हैं, जिन्हें फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज भी कहा जाता है, एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज जो होती हैं। तो अब अगर गवर्नमेंट उन्हीं जगहों पे ये प्रोसेसिंग यूनिट स्टैब्लिश कर दे, कई सारे लोगों को तो वहीं पर जॉब मिल जाएगा कि सर वीट उगा, फ्लोर मिल सर गांव में ही स्टैब्लिश कर दी, ट्रांसपोर्टेशन का प्रॉब्लम खत्म, वहीं पे आटा बना के आपने बेचना शुरू कर दिया। सर पल्सेस ग्रो कर रहे हैं, राइस ग्रो कर रहे हैं, उनका जो अल्टीमेट प्रोडक्शन हो रहा है, उनका जो अल्टीमेट सर हमें you know processing करनी है, फाइनल प्रोसेसिंग करनी है कि वो लोगों तक पहुंचाया जा सके, अगर वो सारी छोटी छोटी you know industries जो फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज हैं अगर वो गांव के अंदर ही सेटअप कर दी जाएंगी तो गांव के लोगों को इनिशियली अपने आप में कुछ एक्स्ट्रा जो इनकम का सोर्स है, एक्स्ट्रा एम्प्लॉयमेंट है, वो मिलना शुरू हो जाएगा। तो इससे ये जो अंडर एम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम है ना, वो कहीं ना कहीं पूरी तरीके से सॉल्व हो जाएगी और लोगों को और ज्यादा एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज मिलने लग जाएंगी। उसके अलावा जो मैंने आपको बताया कि गोडाउन्स ओपन कर दें, कोल्ड स्टोरेज ओपन कर दें, जहां पर you know जो एक्स्ट्रा प्रोडक्शन हुआ है लोग उसको आके अपना प्रिजर्व कर सकें और नेक्स्ट सीजन में उसको बेच सकें या आप कंज्यूम कर सकें, यूज कर सकें। Sir this is also gonna help them. जैसे कुछ you know सब्जियां ही होती हैं, पोटैटोज, अनियंस, अब आप उनको ज्यादा लंबे वक्त तक नहीं रख पाएंगे अगर आपके पास प्रॉपर फैसिलिटीज नहीं होंगी। तो गवर्नमेंट अगर उन्हें ये सारी प्रॉपर फैसिलिटीज प्रोवाइड कराना शुरू कर देगी तो सर एक व्यक्ति पूरे साल में दो क्विंटल पोटैटो उगा रहा है, लेकिन एक ही दिन में तो नहीं बेच पाएगा, तो वो क्या करेगा, धीरे धीरे करके जब भी मार्केट लग रहा है उसे जाके बेच रहा है और अपनी इनकम को you know increase कर रहा है। और कोल्ड स्टोरेज फैसिलिटी में काम करने के लिए हमें कुछ लोग चाहिए, सर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होना शुरू हो जाएगा। उसके अलावा फॉरेस्ट एरियाज जो होते हैं गांवों के अंदर, वहां पे कुछ कलेक्शन सेंटर्स स्टैब्लिश कर देने चाहिए, जैसे honey collection, you know roots, berries collection, leaves collection, wood collection centre establish कर देने चाहिए, जिसके कारण कि गांव के लोग जो ये कलेक्टिंग और गैदरिंग का काम करते हैं वो भी उन चीजों को कलेक्ट करके उसमें से कहीं ना कहीं अपना एक लाइवलीहुड सस्टेन कर पाए। तो हमने क्या देखा कि सर अगर इन सारी you know steps को हम लेते हैं और ये सारी छोटे छोटे स्टेप्स को अगर हम लेते हैं तो इस अंडर एम्प्लॉयमेंट के प्रॉब्लम को हम टैकल कर सकते हैं, जिससे कि you know जो एक्स्ट्रा लोग इन्वॉल्व हैं उन्हें कुछ और एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज मिल जाएंगी और फैमिली की जो एक ओवरऑल इनकम है वो पूरी तरीके से इंक्रीज हो जाएगी और उनकी जो प्रोडक्टिविटी है वो भी कहीं ना कहीं बढ़ जाएगी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट आता है सर एडुकेशन को लेकर कि इंडिया की अगर मैं बात करूं तो it is one of the sector जहां पे बहुत तेजी से एम्प्लॉयमेंट का जनरेशन किया जा सकता है। एग्रीकल्चर तो हमने देख लिया कि एग्रीकल्चर और उससे रिलेटेड कितनी सारे काम हम कर सकते हैं जिससे कि एम्प्लॉयमेंट जनरेशन हो सके।
एग्रीकल्चर से हट के मैं अगर बात करूं तो एजुकेशन की बात करते हैं। सर एजुकेशन की मैं अगर बात करूं तो 60% जो पॉपुलेशन है वो 5 टू 29 एज ग्रुप से बिलोंग करती है, और इसमें से भी अगर आप देखेंगे तो सिर्फ 51% जो है इस एज ग्रुप में सिर्फ वही एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को, अ, यू नो, अ, जा रहे हैं, वहां पे जाके वो एजुकेशन प्राप्त कर पा रहे हैं। बाकी सारे लोग अनएडुकेटेड या इलिटरेट हैं, और अनएडुकेटेड इलिटरेट होने के कारण वो उन्हें प्रॉपर जॉब अपॉर्चुनिटीज भी नहीं मिल पा रही हैं, राइट। तो आप देखेंगे कि उसके अलावा जितने भी बच्चे हैं वो घर पे हैं या किसी छोटे-मोटे कामों में इन्वॉल्व हैं। तो अब गवर्नमेंट अगर इसी एजुकेशनल सेटअप में यू नो फोकस करना शुरू कर दे, एजुकेशन को एडवांस करना शुरू कर दे, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस बनाने शुरू कर दे, टीचर्स हायर करने शुरू कर दे, बच्चों को एजुकेशन प्रोवाइड कराना शुरू कर दे, तो यू वोंट बिलीव कि ऑलमोस्ट बीस लाख से ज्यादा जॉब्स इसमें ही क्रिएट की जा सकती हैं। हमारा जो नीति आयोग है, प्लानिंग कमीशन जिसको हम पहले कहते थे, national institution for transforming India, इसने एक डाटा दिया है जहां पर उसने कहा है कि सर 20 लाख से ज्यादा अपॉर्चुनिटीज क्रिएट की जा सकती हैं अगर हम सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल सेक्टर पर फोकस करें। कैन यू इमेजिन कितनी सारी जॉब्स क्रिएट हो सकती हैं। उसी तरीके से अगर हम हेल्थ सिचुएशन, सिचुएशन पे फोकस करें, डिस्पेंसरीज ओपन करने की कोशिश करें, हॉस्पिटल्स ओपन करने के यू नो बारे में सोचें, basic health care facilities provide कराने के बारे में सोचें और, अ, रूरल एरियाज में, तो सर वो भी अपने आप में कई सारी जॉब्स जो है वो क्रिएट कर सकता है, लोगों को बहुत सारी जॉब्स प्रोवाइड करा सकता है। नॉट ओनली दैट, कई सारी जगहों पे टूरिज्म, ये एक बहुत ही तेजी से बढ़ता हुआ सेक्टर है। सर टूरिज्म में अपने आप पे इतना ज्यादा पोटेंशियल है कि इसमें बहुत सारी जॉब्स क्रिएट की जा सकती हैं। And it could be tourism और रीजनल क्राफ्ट इंडस्ट्री और new service like, uh, IT. Some of these would require proper planning and support from the government. जैसे मैं बात बताऊं कि टूरिज्म की ही अगर मैं बात करता हूं तो किसी भी एक पर्टिकुलर जगह पे या मतलब ओवरऑल मैं बात करूं, अगर टूरिज्म को बढ़ावा दिया जाए इंडिया के अंदर तो 35 लाख से ज्यादा जॉब्स क्रिएट की जा सकती हैं। कैन यू इमेजिन कितनी जॉब्स क्रिएट हो रही हैं? कि आप एजुकेशन सेक्टर में 20 लाख से ज्यादा जॉब्स क्रिएट कर रहे हैं, हेल्थ सेक्टर में यू ऑलमोस्ट आप 15 लाख के आसपास जॉब्स क्रिएट कर सकते हैं, टूरिज्म सेक्टर में 35 लाख जॉब क्रिएट कर सकते हैं। मतलब आप कितनी जॉब्स क्रिएट कर सकते हैं और ये जो अंडर एम्प्लॉयमेंट का इशू है कहीं ना कहीं आप उसे टैकल कर सकते हैं, आप उसे सॉल्व कर सकते हैं अगर इन सारे चीजों पे गवर्नमेंट फोकस करना शुरू करे और नए-नए रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाना शुरू कर दे। इसके अलावा गवर्नमेंट ने अपनी कुछ पॉलिसीज भी निकाली हैं जहां पे वो, अ, यू नो इंडिया के अंदर कई सारे गांवों में लोगों को वर्क प्रोवाइड करने की कोशिश कर रही है और इसे राइट टू वर्क भी कहा गया है। The central government of India made a law implementing the right to work, implementing the right to work in about 625 districts of India. और Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, MG NREGA या नरेगा 2005 में ये पास हुआ था और इसको राइट टू वर्क एक्ट भी कहा जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखना है। एमजी नरेगा या नरेगा 2005, इसे राइट टू वर्क भी कहा जाता है। ऐसा क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट इस पॉलिसी के through you know unskilled work provide कराने की कोशिश करती है। इसका मतलब क्या कि सर किसी भी गांव में कोई कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी चल रही है, तो गवर्नमेंट कोशिश करेगी कि लोगों को लेबर फोर्स के लिए या लेबर सर्विस के लिए वहीं से हायर किया जाए। दिस पर्टिकुलर एक्ट ये उन सारे गांवों में you know उन लोगों को जॉब प्रोवाइड कराता है जो अनस्किल्ड वर्क करने के लिए रेडी हैं। And it assures 100 days of work in a year की एक साल के अंदर कम से कम 100 दिन का आपको काम मिलेगा। तो इसमें क्या करना होता है कि सपोज आप अगर अनस्किल्ड वर्क करने के लिए रेडी हैं, अनस्किल्ड मतलब जो बेसिक काम होते हैं जहां पे आपको कोई स्किल्स की जरूरत नहीं होती है, जैसे कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी हो गई, क्लीनिंग एक्टिविटी हो गई, इन सब जगहों पे, तो आप अपने आप को इस पोर्टल पे रजिस्टर कर सकते हैं। जब आप अपने आप को इस पोर्टल पे रजिस्टर करेंगे तो गवर्नमेंट आपके उस एप्लीकेशन को देखेगी। विद इन 15 डेज गवर्नमेंट कोशिश करेगी कि आपको वर्क प्रोवाइड कराया जाए, और अगर गवर्नमेंट ये नहीं कर पाती है तो वो अनएम्प्लॉयमेंट you know wages भी प्रोवाइड करती है उसके लिए, जहां पे आपको अगर वो एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करने में नहीं सफल हो पाती तो आपको अनएम्प्लॉयमेंट वेजेस प्रोवाइड कराएगी। और इसमें अगर आपने खुद को एनरोल किया है तो गवर्नमेंट ये इंश्योर करेगी कि एक साल के अंदर 365 डेज में से एटलीस्ट 100 डेज आपके पास काम हो। तो this is this is these are the certain steps which government is taking up, जिससे कि लोगों को you know employment provide कराया जा सके और लोगों के वेलफेयर के लिए काम किया जा सके। तो अब हम बात करते हैं sectors of Indian economy in terms of organisation. तो यहाँ पे हम दो टाइप्स में बात करते हैं, ऑर्गेनाइज्ड एंड अनऑर्गेनाइज्ड। कि सर उनकी यहाँ पे हम डिफाइन करते हैं कि उनके कंडीशन ऑफ वर्क क्या है, कहाँ पे वो काम कर रहे हैं, उनको क्या-क्या बेनिफिट मिल रहे हैं। तो इसको हम समझते हैं दो एग्जाम्पल से। सबसे पहले एग्जाम्पल है कांता जी का। कांता जी एक ऑफिस में काम करती हैं, वो सुबह साढ़े नौ बजे ऑफिस जाती हैं, साढ़े पाँच बजे वो आ जाती हैं, उनको रेगुलर अपनी सैलरी मिलती है मंथ के एंड में, और सैलरी के साथ साथ उन्हें प्रोविडेंट फंड भी मिलता है जो कि गवर्नमेंट ने रूल बनाया हुआ है। ठीक है सर, उनको मेडिकल और अदर अलाउंसेस भी मिलते हैं, वो संडे को ऑफिस नहीं जाती हैं और ये पेड हॉलीडे होता है। When she joined work, she was given an appointment letter, जहां पर उनको सारे टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट बताए गए थे, क्लियर किए गए थे। कांता जी के ही नेबरहुड में रहते हैं कमल जी। कमल जी जो हैं वो एक शॉप में काम करते हैं, ठीक है, he is a daily wage labourer in a grocery shop. वो सुबह साढ़े सात बजे जॉब पे जाते हैं और रात के आठ बजे तक काम करते हैं। उनको कोई भी अलाउंसेज नहीं मिलते हैं सिर्फ सैलरी के अलावा, उनको कोई पेड हॉलीडे भी नहीं मिलता है। जिस दिन वो काम पे नहीं जाते हैं उनको उस दिन कोई भी लीव नहीं मिलती है, और उन्हें कोई फॉर्मल लेटर भी नहीं दिया गया जहां पे उनके टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट को समझाया जाए। मतलब ऐसा ही कि बस हाँ वो काम कर रहे हैं, उनको सैलरी मिल रही है, जिस दिन वो काम पे नहीं जाएंगे उनको कोई सैलरी नहीं मिलेगी और उनको कभी भी किसी भी टाइम पे जॉब से निकाला जा सकता है। अब यहीं पे दोनों केसेस में क्या डिफरेंस है? कांता जी जिस सेक्टर में काम कर रही हैं उसको कहा जाता है ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर, क्योंकि हर एक चीज ऑर्गेनाइज्ड होती है, ऑर्गेनाइजेशन होती है। ऑर्गेनाइज सेक्टर में वो सारे एंटरप्राइजेस और प्लेसेस आते हैं जहां पर टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट जो है वो रेगुलर होते हैं और पीपल्स के पास एश्योर्ड वर्क होता है। You know ये जो ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं ये गवर्नमेंट के द्वारा रजिस्टर्ड होती हैं और गवर्नमेंट के ही रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करती हैं, जैसे factories act, minimum wages act, payment of gratuity act, shops and establishments act.
ये ऑर्गेनाइज सेक्टर है क्योंकि यहाँ पे कुछ फॉर्मल प्रोसेसेस एंड प्रोसीजर्स हैं। इसमें से you know some of these people may not be employed by anyone, but वो खुद का ही अगर कुछ ऑर्गेनाइजेशन चला रहे हैं तो भी उस केस में उन्हें खुद को गवर्नमेंट के साथ रजिस्टर करना होता है और सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करना पड़ता है। और वर्कर्स जो ऑर्गेनाइज सेक्टर में होते हैं, they have the security of employment, they are expected to work only a fixed working hours, और उनके पास अगर वो ज्यादा काम करते हैं तो उन्हें you know over time भी पे किया जाता है और उनको अलग-अलग बेनिफिट्स भी अपने एम्प्लॉयर के द्वारा पे किए जाते हैं। ठीक है सर, क्या बेनिफिट होते हैं सर? उन्हें पेड लीव्स मिलती हैं, उन्हें हॉलीडेज के दिन you know payment मिलती है, प्रोविडेंट फंड मिलता है, ग्रेचुटी मिलता है, उन्हें मेडिकल बेनिफिट्स मिलते हैं और उनको फैक्ट्री मैनेजर भी सारी फैसिलिटीज प्रोवाइड कराता है जो कि गवर्नमेंट ने कही है कि उन्हें मिलने चाहिए। और जब वो रिटायर होते हैं तो उन्हें कुछ अमाउंट ऑफ सम भी मिलता है जिसे पेंशन कहा जाता है कि आपको आपके रिटायर होने के बाद भी आपको हाफ सैलरी मिलती रहेगी जिसको पेंशन कहा जाता है। उन्हीं के कॉन्ट्रास्ट में कमल जी की अगर मैं बात करूं तो वो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में बात करते हैं। अनऑर्गेनाइज सेक्टर का क्या कैरेक्टरिस्टिक होता है कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर में कोई भी रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं होते हैं, बहुत छोटे छोटे स्कैटर्ड यूनिट्स होते हैं और गवर्नमेंट के कंट्रोल में नहीं होते हैं। ऑल्दो उनके लिए भी रूल्स एंड रेगुलेशंस गवर्नमेंट ने बनाए हैं बट उनको फॉलो नहीं किया जाता है। यहाँ पे जो जॉब्स होती हैं वो लो पेड होती हैं और रेगुलर नहीं होती हैं और कोई भी ओवर टाइम का प्रोविजन नहीं है, कोई भी लीव नहीं है, कोई भी हॉलीडे नहीं है और अगर आप बीमार हैं तो आपकी पेमेंट और या सैलरी कट हो जाएगी। एम्प्लॉयमेंट सिक्योर नहीं है और लोगों को कभी भी छोड़ने के लिए कहा जा सकता है और जब कभी कम काम होता है तो उन्हें you know निकाल दिया जाता है जॉब से। And a lot of people depends on the whims of employer. और यहाँ पर जो मेन कंट्रोलिंग यूनिट होती है वो एम्प्लॉयर होता है कि एम्प्लॉयर अपनी मर्जी से अपने एम्प्लॉय से काम कराता है, जितना होता है उतना काम कराता है और टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट किसी भी तरीके से डिफाइंड नहीं होते हैं। This sector includes a large number of people who are employed in on their own doing small jobs such as selling on the street or doing repair work. जैसे फार्मर्स, रिपेयर वर्कर्स, शॉपकीपर्स और ये सारे जो लोग होते हैं ये सब इस अनऑर्गेनाइज सेक्टर में आते हैं। ठीक है, अब इस अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में हम लोगों को प्रोटेक्ट कैसे करें? तो सर आप सबने भी सुना होगा या आप भी अभी स्टूडेंट हैं, आप भी जानते हैं कि हम सबके घरों में एक बात कही जाती है, बेटा गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करना, आगे जाके कुछ भी करो गवर्नमेंट जॉब करना। ऐसा क्यों कहते हैं? क्योंकि government jobs are organised jobs. लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है गवर्नमेंट जॉब्स की कि सर ऑर्गेनाइज सेक्टर में ये जो जॉब्स होती हैं ये बहुत लिमिटेड होती हैं और बहुत धीरे धीरे एक्सपांड कर रही हैं। कॉम्पिटिटर्स इतने सारे हैं और अपॉर्चुनिटीज बहुत कम है। सर कैसे मिलेगी हम सबको ये गवर्नमेंट जॉब? और आप देखेंगे कि ये जो you know it is also common to find many organised sector enterprises in the unorganised sector कि कई सारे आजकल जो प्राइवेटाइजेशन आना शुरू हुआ है उसके बाद कई सारे ऑर्गेनाइज सेक्टर को भी अनऑर्गेनाइज सेक्टर एंटरप्राइज के साथ जोड़ा जा रहा है। अब उसके कारण क्या होता है, कंपनीज कई सारे ऐसे अलग-अलग स्टेप्स लेती है जिसके चलते वो इन रूल्स और लॉज को इवेड कर सके, उन्हें फॉलो ना करे और अपने एम्प्लॉयर्स का एक्सप्लॉयटेशन कर सके। जिसके कारण क्या हो रहा है कि ज्यादा से ज्यादा लोग अब अनऑर्गेनाइज सेक्टर में जा रहे हैं क्योंकि जॉब इजीली मिल जाती है एंड आप स्विच कर सकते हैं और उतना स्ट्रगल भी नहीं हो रहा है कि हाँ एटलीस्ट कुछ नहीं से कुछ तो बेटर है, लेकिन इसमें सैलरी जो होती है वो बहुत कम होती है।
उन्हें you know exploit किया जाता है और बहुत कम किया, कम पे किया जाता है कि उनसे काम सबसे ज़्यादा कराया जाता है बट पेमेंट जो होती है वो उनकी बहुत कम होती है। 1990 से अगर आप देखें तो large number of people are losing jobs in organise sector as well, कि ऑर्गेनाइज सेक्टर में भी जॉब सिक्योरिटी बहुत तेजी से कम हुई। 1990s के बाद एक फेज आया था जब ऑर्गेनाइज सेक्टर से भी कई सारे वर्कर्स को निकाला जाने लगा था। तो अब जब उन वर्कर्स के पास कोई भी काम नहीं है तो अल्टीमेटली उन्हें अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करना पड़ा और उनकी अर्निंग बहुत कम है। इसके अलावा you know need for more work, there is also need for protection and support of workers की सर ज्यादा अपॉर्चुनिटीज तो ठीक है, लेकिन अनऑर्गेनाइज सेक्टर में भी जो लोग हैं गवर्नमेंट को ऐसे you know strict rules and regulations बनाने चाहिए जिससे इन, इन, इस अनऑर्गेनाइज सेक्टर में लोगों का प्रोटेक्शन किया जा सके। अब who are these un vulnerable people, अब ये वल्नरेबल लोग कौन हैं जो इस अनऑर्गेनाइज सेक्टर में हमें देखने को मिलते हैं? तो रूरल एरियाज की अगर मैं बात करूं तो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में मेनली हमें landless agricultural labourers, small marginal farmers, share croppers, artisan such as weavers, blacksmith, carpenters, ये सब देखने को मिलते हैं। 85% जो रूरल हाउस होल्ड है इंडिया के अंदर वो स्मॉल या मार्जिनल फार्मर कैटेगरी में ही आता है एंड सबसे बड़ा अनऑर्गेनाइज सेक्टर का you know जो uh, हम देखते हैं परसेंटेज वो भी इन्हीं वर्कर्स के अंडर में हमें देखने को मिलता है। इन्हें properly you know these farmers need to be supported through adequate facility for timely delivery of seeds, agricultural inputs, credit, storage facilities, marketing outlets. जो हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं कि गवर्नमेंट को कई सारे स्टेप्स लेने हैं जहां पे इन सारे लोगों को प्रॉपरली टाइम पे क्रेडिट प्रोवाइड कराया जाए, सीड्स प्रोवाइड कराया जाए, एग्रीकल्चरल इनपुट्स प्रोवाइड कराया जाए, क्रेडिट्स you know जो मिल ही रहे हैं, इरिगेशन फैसिलिटीज, ये सब चीजें गवर्नमेंट उन्हें प्रोवाइड कराए ताकि इन्हें भी प्रोटेक्ट किया जा सके और इनके भी लाइवलीहुड को हम you know एक स्मूथ वे में चला सकें, उनको उतना प्रॉब्लम फेस ना करना पड़े। अर्बन एरियाज की अगर मैं बात करूं तो अर्बन एरियाज में अनऑर्गेनाइज सेक्टर में वो फैमिलीज आती हैं जो कि स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज में इन्वॉल्व हैं, कैजुअल वर्कर्स हो गए, कंस्ट्रक्शन, ट्रेड, ट्रांसपोर्ट, लेबरर्स, देखा ही होगा आपने शॉपकीपर जो होते हैं, स्ट्रीट वेंडर्स होते हैं, ये सब भी अनऑर्गेनाइज सेक्टर में आते हैं अर्बन एरियाज में। एंड इन्हीं सब लोगों का भी गवर्नमेंट को ख्याल रखना है, पॉलिसीज बनानी है कि इनका कोई एक्सप्लॉयटेशन ना हो और इनको भी रेगुलर लाइवलीहुड मिलती रहे। Small scale industry also needs government support for procuring raw material and marketing of output की सर जो अर्बन एरियाज में भी छोटी छोटी इंडस्ट्रीज सेटअप हो रही हैं, छोटे छोटे शॉप ओनर्स हो रहे हैं, गवर्नमेंट को कोशिश करनी चाहिए कि उन्हें cheap rate of credit provide कराया जाए, उन्हें रॉ मटेरियल प्रोवाइड कराया जाए ताकि वो अपनी इंडस्ट्रीज को स्मूथली सेटअप कर सकें और अपना खुद का एक काम कर सकें जिससे कि उनका एक्सप्लॉयटेशन ना हो। कैजुअल वर्कर्स जो रूरल और अर्बन दोनों एरियाज में हैं उन्हें भी प्रोटेक्ट करने की जरूरत है। उसके अलावा हम कई सारे वर्कर्स को देखते हैं जो स्केड्यूल्ड कास्ट, स्केड्यूल्ड ट्राइब्स और बैकवर्ड कम्युनिटीज से आते हैं और सबसे ज्यादा अनऑर्गेनाइज सेक्टर में संख्या हमें उन्हीं की देखने को मिलती है। तो गवर्नमेंट को ऐसे स्टेप्स लेने चाहिए कि इन पर्टिकुलर कम्युनिटीज को भी हम दूसरी अच्छी पेड जॉब्स में बढ़ावा दें और कोशिश करें कि इनका एक्सप्लॉयटेशन ना हो। और आपको जैसा मैंने बताया कि ऑल्दो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में पैसे तो कम मिल ही रहे हैं लेकिन उनका एक्सप्लॉयटेशन भी उतना ज्यादा हो रहा है और एक्सप्लॉयटेशन के साथ साथ उनके साथ सोशल डिस्क्रिमिनेशन भी हो रहा है।
कि अगर आप एससी हैं तो आपको ये पर्टिकुलर मीनियल टास्क ही करना है, आपको और कोई काम ही नहीं देगा। Sir this is not done ना। ये सब कास्ट भावनाएं, भेदभाव, ये कुछ भी नहीं है, इन्हें हमें बंद करना है, खत्म करना है और लोगों के बीच में इक्वालिटी स्टैब्लिश करनी है कि अगर आप पोटेंशियल है, आप कैपेबल हैं, आपके लिए वो जॉब है, आप वो कर सकते हैं, कोई भी भेदभाव नहीं होना चाहिए किसी भी तरीके से। तो गवर्नमेंट को प्रोटेक्शन और सपोर्ट प्रोवाइड कराना है अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स को both at economic and social development level. अब मैं अगर बात करूं sectors in terms of ownership, तो ओनरशिप के बेसिस पे हम देखते हैं कि सेक्टर्स को डिफाइन किया जाता है in terms of public sector which is government owned and private sector, जहां पे पूरे असेट्स और लायबिलिटीज और जो भी चीजें होती हैं वो प्राइवेट इंडिविजुअल या ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स के हाथ में होता है। पब्लिक सेक्टर की जैसे मैं बात करूं तो उसके एग्जांपल क्या क्या है सर, रेलवेज, पोस्ट ऑफिस, ये सारी चीजें। Companies like Tata Iron and Steel Company Limited, Reliance Industries Limited, ये सब क्या है सर, ये प्राइवेटली ओन्ड कंपनीज हैं। Activities in the private sectors are guided by motive of earning profit. To get such services, we have to pay money to these individuals and companies. और पब्लिक सेक्टर का क्या फायदा होता है? पब्लिक सेक्टर में आपको you know जो काम हो रहा है वो प्रॉफिट के लिए नहीं हो रहा है। जैसे मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं, ऑल्दो अभी तो आप में से कई सारे लोग नहीं जानते होंगे, बट पहले एक टेलीकॉम सर्विस चलती थी बीएसएनएल, अभी भी चल रही है बट उतनी ज्यादा नहीं। बीएसएनएल जो है गवर्नमेंट सर्विस है। अगर कभी भी आपको मौका मिले अपना फोन खोल के आप उसके टैरिफ रेट्स चेक कीजिएगा, उसके आप रिचार्ज रेट्स चेक कीजिएगा, और वहीं पे आप एक वोडाफोन, एयरटेल या रिलायंस के सिम के रिचार्ज रेट चेक कीजिए। सर रिलायंस वोडाफोन का थ्री मंथ का रिचार्ज सात सौ रुपए का हो रहा है, आठ सौ रुपए का हो रहा है। वहीं पे बीएसएनएल का same pack, same you know सारे सर्विसेज के साथ एक महीना, तीन महीने का जो रिचार्ज हो रहा है वो थ्री हंड्रेड, फोर हंड्रेड के अंदर हो जा रहा है। कैन यू इमेजिन कितना प्राइस डिफरेंस आ रहा है। तो प्राइवेट सेक्टर के जो भी कंपनीज या इंडस्ट्रीज होती हैं उनका मेन मोटिव होता है प्रॉफिट अर्न करना, प्रॉफिट गेन करना। वो सिर्फ प्रॉफिट के लिए काम करें, जिसके कारण क्या होता है कि अगर आपको इनकी सर्विसेज चाहिए तो आपको high amount of money pay करना पड़ता है। लेकिन पब्लिक सेक्टर की जब मैं बात करता हूं तो वो प्रॉफिट के लिए काम नहीं कर रही है। गवर्नमेंट ऑलरेडी पैसे लोगों से ले रही है टैक्स के थ्रू और उसी टैक्स का इस्तेमाल करके लोगों को सर्विसेज प्रोवाइड करा रही है, लोगों को उनकी जरूरतें प्रोवाइड करा रही है। तो यहाँ पे लोगों की सर्विसेज प्रोवाइड कराना मेन मोटिव होता है पब्लिक सेक्टर का या गवर्नमेंट का। वो लोगों से टैक्स लेते हैं, उसके बदले में लोगों को सर्विसेज प्रोवाइड कराते हैं और गवर्नमेंट कोशिश करती है कि you know different activities जो भी हैं जो लोगों के वेलफेयर के लिए की जा सकती हैं उन पर फोकस करें। अब क्या क्या एक्टिविटीज होती हैं वो गवर्नमेंट इन पे क्यों इन्वेस्ट कर रहा है, ये सारी चीजों को हम समझने की कोशिश करते हैं। तो देखिए, some of these need spending large sum of money which is beyond the capacity of private sector. कि सर अब अगर आप बेसिक एक्टिविटीज को देखें, जैसे मैं health, education, recreation, transportation, postal services, इन सब की बात करूं तो ये सब ऐसी सर्विसेज हैं जो लार्ज स्केल में लोगों को चाहिए। इलेक्ट्रिसिटी सर्विसेज, ये कुछ ऐसी सर्विसेज हैं जो हर व्यक्ति को मिनिमम चाहिए ही, राइट सर। अब ये कुछ ऐसी सर्विसेज हैं जो किसी इंडिविजुअल के लिए अफोर्ड कर पाना शायद पॉसिबल नहीं होगा या प्राइवेट सेक्टर के लिए रन कर पाना पॉसिबल नहीं होगा। इतने सारे लोगों से पैसा कलेक्ट करना, फिर ये सर्विसेज उन्हें प्रोवाइड करा पाना, sir it's kind of an impossible task. तो सर इसके लिए क्या होता है, इसके लिए हमें एक मैकेनिज्म चाहिए होता है। कैसा मैकेनिज्म? कि लोगों से हम पैसा कलेक्ट कर लें ऑलरेडी उस पैसे का इस्तेमाल करके लोगों को वेलफेयर पहुंचाएं। और ये मैकेनिज्म ऑलरेडी गवर्नमेंट यूज करती है in terms of taxation, right sir. अब क्या क्या काम है, जैसे construction of roads, bridges, railways, harbours, generating electricity, providing irrigation through dams. तो गवर्नमेंट ये सारे काम लेती है क्योंकि ये सभी लोगों के लिए करना है और गवर्नमेंट सभी से टैक्स वसूल रही है, तो गवर्नमेंट को हिसाब नहीं रखना पड़ता कि कौन टैक्स पे कर रहा है कि नहीं कर रहा है, हमें ये किसको प्रोवाइड करानी है कि नहीं, ये सबको प्रोवाइड करानी है हमें service. These are known as collective goods. Economics में भी हमने इसके बारे में चर्चा की थी कि पब्लिक सर्विसेज या फिर you know general services जो होती हैं वो सभी के सभी के कॉमन वेलफेयर के लिए हम प्रोवाइड कराते हैं। And that is why government undertakes all these activities, और वो कोशिश करती है कि लोगों से टैक्स वसूल के वो लोगों को ये सारी सर्विसेज प्रोवाइड करा सके जो कि उनके बेटर लाइफस्टाइल में हेल्प कर सके। There are some activities which the government has to support. जैसे अब कुछ एक्टिविटीज ऐसी हैं जो प्राइवेट सेक्टर अंडरटेक कर रही है, बट चूंकि बढ़ते हुए कॉस्ट के कारण और लेस प्रॉफिट के कारण वो उसे कंटिन्यू नहीं कर पा रही है। तो गवर्नमेंट को क्या कोशिश करनी है कि वो प्राइवेट सेक्टर को हेल्प करे ताकि वो ऐसे कुछ काम हैं, ऐसे कुछ बिजनेसेस हैं या प्रोडक्शन है जिससे वो सर्विसेज प्रोवाइड करा रहे हैं लोगों को, वो उसे कंटिन्यू रख सकें। जैसे selling electricity at the cost of generation में push up the cost of production of goods in many industries की सर अगर इलेक्ट्रिसिटी सपोज कुछ जगहों पर प्राइवेट इंडस्ट्रीज पहुंचा रही हैं, बट प्राइवेट इंडस्ट्रीज अगर उसको कॉस्टली पहुंचाएंगे तो सर अल्टीमेट जो प्रोडक्शन का कॉस्ट है वो भी बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे गवर्नमेंट को हेल्प करनी है उन प्राइवेट इंडस्ट्रीज को कि वो भी उन्हें कुछ इनपुट प्रोवाइड कराएं, वो भी उन्हें कुछ रिसोर्सेज प्रोवाइड कराएं जिससे कि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है उसे कम रखा जा सके और प्राइवेट सेक्टर भी इसमें इन्वॉल्व होकर लोगों को ये सर्विसेज प्रोवाइड करा सके, राइट। जो स्मॉल स्केल कई सारी इंडिविजुअल यूनिट्स हैं, प्राइवेट यूनिट्स हैं, वो भी बंद होती जा रही हैं। क्यों? क्योंकि सर उनके पास क्रेडिट ही नहीं है, उनके पास कैपिटल ही नहीं है इन्वेस्टमेंट करने के लिए। और अगर गवर्नमेंट उन्हें वो कैपिटल या इन्वेस्टमेंट नहीं प्रोवाइड कराएगा तो अल्टीमेटली सर कई सारे लोगों की जॉब जो है वो चली जाएगी। और गवर्नमेंट को इसीलिए कई सारे ऐसे स्टेप्स लेने हैं और कोशिश करनी है कि प्राइवेट सेक्टर को वो हेल्प करे जहां पर वो सर्विसेज प्रोवाइड करा रहा है लोगों को, और उन्हें वो रिसोर्सेज प्रोवाइड कराए जिससे कि प्राइवेट सेक्टर भी चीप रेट में लोगों को ये सर्विसेज प्रोवाइड करा सके, राइट। उसके अलावा कई सारी लार्ज नंबर ऑफ एक्टिविटीज हैं जो कि सिर्फ गवर्नमेंट की प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, जैसे प्रोवाइडिंग हेल्थ एजुकेशन फैसिलिटीज इनका एक एग्जांपल है। गवर्नमेंट्स को कई सारे अदर एस्पेक्ट्स पे भी अटेंशन प्रोवाइड करना है, जैसे availability of safe drinking water, housing facilities to the poor and food and nutrition, ये भी कुछ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हैं जिस पे गवर्नमेंट को काम करना है। उसके अलावा गवर्नमेंट की और भी कुछ इंपॉर्टेंट ड्यूटीज हैं कि sir poorest of the poor का ध्यान रखा जाए, जो कुछ रीजन्स हैं जहां पर डेवलपमेंट बिल्कुल भी नहीं हो रहा है उन रीजन्स पे फोकस किया जाए और उन एरियाज पे स्पेंडिंग शुरू की जाए, राइट। तो सर इससे हमें क्या पता चला कि ऑल दो पब्लिक और प्राइवेट ओनरशिप होती है और you know public ownership में हम देखते हैं कि सर मेनली जो गवर्नमेंट है वो फोकस करती है डेवलपमेंट के ऊपर, लेकिन अब कई जगहों पे आप देख पा रहे हैं कि गवर्नमेंट में भी सारे रीजन्स पे फोकस नहीं कर पा रही है, तो वहां पे प्राइवेट इंडस्ट्रीज को भी वो बाहर देना चाहिए। लेकिन प्राइवेट में आप जानते हैं कि कुछ भी काम अगर प्राइवेट हो रहा है तो वो महंगा ही होता है। आप एक प्राइवेट हॉस्पिटल में चले जाइए, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में चले जाइए, प्राइवेट हॉस्पिटल कॉस्टली है लेकिन सर्विसेज अच्छी हैं, गवर्नमेंट हॉस्पिटल चीप है बट सर्विसेज थोड़ी सी कम है। तो कोशिश ये करनी है कि एक सामंजस्य बिठाया जाए और काम ये ऐसा किया जाए कि लोगों तक सर्विसेज पहुंचे और गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर दोनों मिलकर काम करें।
फाइन, तो आई होप आपको समझ आया होगा कि एक कंट्री के अंदर इकोनॉमी कैसे अलग-अलग तरीकों से काम करती है, हम इकोनॉमी को कैसे अलग-अलग हिस्सों में बांटकर समझने की कोशिश करते हैं। चैप्टर ओवर हो गया है, फिर भी अगर कोई डाउट रहता है तो comment section is always open for you. आपके कोई भी डाउट, you know suggestions हैं, I am always open for it. Thank you very much for watching the video people. Next class में हम नेक्स्ट चैप्टर के ऊपर बात करेंगे। Till then take care, bye bye, stay tune. Thank you very much for joining in.